नमस्कार मित्रों, आज से मैं क्लाइमेटोलॉजी का वो टॉपिक जो बहुत ही सोचे समझे, बहुत ही पढ़ने वाले और बहुत ही आईक्यू अच्छी लेवल वाले विद्यार्थियों के लिए ये प्रश्न एग्ज़ाम्स में पूछा जाता है, उस टॉपिक पर हम बात करेंगे। पहले आप सभी का स्वागत। Ravi good evening, Manas good evening, Tamanna good evening, Harsh Jain good evening, Mushtaq Khan good evening, Diya Shirvi good good evening, Neha Singh good evening, Chanchal good evening, Satyanarayan Satyanarayan good evening और गोजो नमस्कार sir good evening, Harsh Tiwari good evening और अंकित शर्मा गुड इवनिंग। तो बहुत सारे बच्चे अपने साथ जुड़ चुके हैं और आप सभी फटाफट शेयर कर दीजिए इसको, जिससे कि सारे के सारे बच्चे जुड़ पाएँ। और क्योंकि ये टॉपिक बीच में से समझ में नहीं आएगा, जब तक स्टार्टिंग से हम इसको नहीं देखेंगे तो तब तक ये टॉपिक समझने में थोड़ी सी दिक्कत आएगी, क्योंकि बीच में से यदि हम देखते हैं तो फिर पीछे से हम कनेक्ट नहीं कर पाते और ये थोड़ा सा क्लिष्ट है। एग्ज़ाम्स के अंदर ऐसे बच्चे जिनकी आईक्यू बहुत अच्छी है, लर्निंग लर्निंग स्पिरिट बहुत अच्छी है, और उन बच्चों के लिए ये प्रश्न बनाया जाता है। अशोक मीणा भी आ चुके हैं हमारे पास। गुड इवनिंग अशोक। तो फटाफट अपने साथियों को जोड़ लीजिए एक मिनट के अंदर, फिर हम स्टार्ट करते हैं थॉर्नथवेट का जलवायु वर्गीकरण। सी डब्ल्यू थॉर्नथवेट थे ये और इनका जलवायु वर्गीकरण हम लोग आज पढ़ने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं फटाफट, एक बार साथियों को जोड़ लीजिए जिससे कि उनका रह नहीं जाए और वो भी जुड़ करके और अपने एग्जामिनेशन के अंदर बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दे पाएँ। ये आ, सतीश चंद गुड मॉर्निंग, हाँ गुड इवनिंग सतीश चंद। और अब मेरे को ये बता दीजिए कि आपके पास मेरी वॉइस और विजिबिलिटी दोनों अच्छी पहुंच रही है। रवि गुड इवनिंग रवि, बताओ ज़रा मैसेज करके कि मैं स्टार्ट करूं, आवाज़ प्रॉपर आ रही है? हर्ष तिवारी सबसे पहले आंसर देने के लिए thank you. Okay sir thank you. तो अब हम स्टार्ट करेंगे कि थॉर्नथवेट का जो जलवायु वर्गीकरण है, उस जलवायु वर्गीकरण में हमारा किस तरीके से क्वेश्चन पूछा जाता है और कैसे हमें स्टार्ट करना है।
अंकित ने भी जवाब दिया, thank you अंकित। और हितेंद्र शर्मा सर जुड़ चुके हैं, सतीश चंद, ओके, ठीक है। अब हम स्टार्ट करते हैं। और साथियों से निवेदन है कि अभी कम बच्चे जुड़ पाए हैं, पूरे जुड़े नहीं हैं, तो सभी है। Lokesh Yadav ji good morning, good evening. और सब लोग जुड़ जाइए फटाफट, आप सभी का स्वागत है। चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं थॉर्नथवेट का जलवायु वर्गीकरण। कोपेन का जलवायु वर्गीकरण कुछ कुछ बच्चों को क्लास में कराया भी जा चुका था ऑफलाइन में। तो अभी हम कोपेन का जो जलवायु वर्गीकरण है उसके आगे थॉर्नथवेट ने बहुत ही अच्छे तरीके से उन जलवायु इंडिकेटर्स को काम में लेते हुए, उन जलवायु के निर्धारण करने वाले कारकों को काम में लेते हुए अपना जलवायु वर्गीकरण दिया है। इन्होंने जो जलवायु वर्गीकरण दिया है उसके अंदर थोड़ा सा क्लिष्टता जरूर आ गई है, लेकिन वैश्विक स्तर पर ये जो जलवायु वर्गीकरण है वो बहुत ही सटीक जलवायु का निर्धारण करते हैं किसी भी स्थान की। तो वैश्विक स्तर पर यानी वर्ल्ड लेवल पर हम लोग ये जलवायु वर्गीकरण देखते हैं। चलिए, स्वागत है आप सभी का। तो सबसे पहले हम बात करें तो ये जो जलवायु वर्गीकरण है 1931 के अंदर थॉर्नथवेट ने दिया था और इस जलवायु वर्गीकरण के अंदर जो 1931 के अंदर थॉर्नथवेट ने दिया, ये सबसे पहले दिया, फिर 1933 के अंदर इसका संशोधन किया और फिर आगे भी इन्होंने 1948 में संशोधन किया। उसको देखेंगे क्या-क्या संशोधन इन्होंने किया है। तो सबसे पहला तो यही क्वेश्चन आता है कि सी डब्ल्यू थॉर्नथवेट ने अपना जलवायु वर्गीकरण सबसे पहले कब दिया है, तो 1931 के अंदर। और थॉर्नथवेट थे कौन? कोपेन जैसे जर्मन जलवायुवेत्ता थे, एक क्लाइमेटोलॉजिस्ट थे, वैसे ही ये एक अमेरिकन क्लाइमेटोलॉजिस्ट थे। तो इन्होंने अमेरिका के नॉर्थ से लेकर कनाडा से लेकर के ग्रीनलैंड से लेकर के और पूरा साउथ अमेरिका तक के जलवायु वर्गीकरण और फिर पूरे विश्व स्तर पर जलवायु वर्गीकरण निर्धारित किया है। तो बहुत सारे डेटा इन्होंने बहुत सारी चीज़ें काम में ली है। आ, इसी के साथ प्रद्युमन जुड़ चुके हैं, लोकेश यादव भी जुड़ चुके हैं और आ, तनीषा मेहरा, आपका भी स्वागत है।
और आ, राजू सामोता राजू सामोता गुड इवनिंग, आपका भी स्वागत है। तो अब चलते हैं अपन आगे टॉपिक की तरफ। तो देखिए, सबसे पहले ये ध्यान रखना है कि कब इन्होंने दिया है, ये बेसिक आपकी भूमिका बनाने के लिए यूनिवर्सिटी क्वेश्चन, यूनिवर्सिटी और कॉलेजेस के आंसर में। और उसके बाद हम बात करें तो बात आती है कि इनके अनुसार जो जलवायु वर्गीकरण है वो वनस्पति जलवायु का जो निर्धारण करने वाला सबसे बेस्ट कारक होती है। इन्होंने भी कोपेन के अनुसार ये माना कि जो वेजिटेशन होती है ना वर्ल्ड में, लाइव जो थिंग है उनमें से बायोटिक थिंग है उनके अंदर से वेजिटेशन, और वेजिटेशन क्लाइमेट का बेस्ट रिप्रेजेंटेटिव होती है। इसका मतलब सबसे अच्छा प्रतिनिधित्व करती है। क्यों? क्योंकि जैसी क्लाइमेट होती है वैसी प्रकार की वनस्पति या वेजिटेशन वहाँ ग्रो करती है। क्योंकि क्लाइमेट में थोड़ा सा भी चेंजेज होता है तो एनिमल किंगडम तो माइग्रेट कर जाता है, लेकिन ये जो वेजिटेशन है वो अपने आप को अडप्टेशन करती है, अनुकूलन करती है और वहीं की वहीं रहती है। क्योंकि इनका माइग्रेशन कुछ वनस्पतियों को जो कि हाइड्रोफाइट्स होते हैं उनके अलावा बाकी मूवमेंट नहीं कर पाते हैं। जो समुद्रों में, झीलों में उगती है वो थोड़ा बहुत मूवमेंट कर पाती है पानी के साथ, बाकी सारी की सारी वनस्पति उसी जगह रहती है, उसी क्लाइमेटिक रीजन के अंदर रहती है। तो सबसे पहले ये ध्यान देना है। दूसरा, वनस्पति के ऊपर रेनफॉल, वर्षा और तापक्रम, टेम्परेचर, रेनफॉल और टेम्परेचर दोनों का प्रभाव पड़ता है। तो इसके साथ साथ इन्होंने ये, ये तो दोनों कोपेन ने भी बताए थे, लेकिन इसके साथ साथ इन्होंने वाष्पीकरण, अवोपरेशन, इसका भी ध्यान रखना पड़ेगा कि अवोपरेशन कितना हो रहा है, वाष्पीकरण कितना हो रहा है, उस पर भी निर्भर करता है कि अवोपरेशन भी डिटरमाइन करता है कि वेजिटेशन कैसे होगी। तो ये हमें विशेष ध्यान देना है। उन्नीस, नाइनटीन थर्टी वन में वर्षण प्रभावितता, इसका मतलब precipitation Effectiveness, precipitation Effectiveness को आगे डिफाइन करेंगे अपन। तो Precipitation Effectiveness क्या होती है, यानी वर्षण, वर्षण क्या होती है? एक तो होता है वर्षा और एक होता है वर्षण, एक होती है रेनफॉल और एक होता है प्रेसिपिटेशन। तो सबसे पहले हम बात करें शब्द वर्षण की, कि वर्षण क्या है, Precipitation क्या है। रेनफॉल तो हम जानते हैं, जल की बूंदें बादलों से आती है, रेनफॉल होता है, वर्षा होती है। लेकिन Precipitation या वर्षण क्या है? तो वर्षण के अंदर आप विशेष रूप से ध्यान दे लीजिए कि वर्षण के अंदर वो सारी चीज़ें शामिल हैं, वो सारी चीज़ें शामिल हैं जिससे अर्थ सरफेस को ह्यूमिडिटी मिलती है।
अर्थ सरफेस को आर्द्रता मिलती है, वाटर मिलता है। इसका मतलब ये है कि ओला भी गिरेगा, हेल आएँगे तो भी वाटर मिलेगा, पिघलेंगे तब, स्नोफॉल होगा तब भी मिलेगा, फोग आएगा तब भी मिलेगा, ड्यू यानी ओस आएगी तब भी मिलेगा, कोहरा आएगी तब, कोहरा आता है तब भी आर्द्रता कुछ न कुछ मिलती है। तो इस तरीके से वो सारे रूप जो आर्द्रता देते हैं धरातल को, वो सारे के सारे रूप क्या कहलाते हैं? वर्षण। और वनस्पति के लिए कितना इफेक्ट उस वर्षण का होता है, उस प्रेसिपिटेशन का होता है, उसको कहते हैं हम वर्षण प्रभावितता यानी Precipitation Effectiveness. इसको उन्होंने बेस लिया। सेकंड नंबर टेम्परेचर। हमें पता है कि तापमान या टेम्परेचर जो है वो वनस्पति को और जीवों को बहुत ज़्यादा प्रभावित करता है, लेकिन Temperature efficiency, इसके साथ इन्होंने शब्द जोड़ा तापक्रम दक्षता। तापक्रम दक्षता का मतलब क्या है कि टेम्परेचर की वह मात्रा यानी वो वॉल्यूम जो वेजिटेशन को फोटोसिंथेसिस के अंदर, प्रकाश संश्लेषण के अंदर, और तापमान को वो चीज किस तरीके से एनिमल किंगडम और अर्थ सरफेस को इफेक्ट करती है, कितना टेम्परेचर वेजिटेशन और पृथ्वी का धरातल और एनिमल किंगडम काम में लेते हैं, उसे हम कहते हैं तापक्रम दक्षता। तो बेसिक चीज़ आप ध्यान रखिए, इस पे बहुत बार I A S, R A S और आपके यूनिवर्सिटीज़ के क्वेश्चंस के अंदर आ चुका है, ऑब्जेक्टिव के अंदर, कि थॉर्नथवेट ने जलवायु वर्गीकरण का आधार क्या लिया, what is the basis of Thornthwaite climatic classification. तो ये दो चीज़ें हैं, वर्षण प्रभावितता, Precipitation Effectiveness और तापक्रम दक्षता अर्थात Temperature efficiency. ये दोनों आप ध्यान से रख लीजिए क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है। गरिमा, गरिमा का भी स्वागत है और सुनील गुजर आपका भी स्वागत है। Good evening both of you. और चलते हैं आगे की यात्रा में। तो ये दो शब्द आप विशेष ध्यान रखिए, इन दो शब्दों को लेकर के I A S, R A S सभी जगह पर क्वेश्चंस पूछे गए हैं। स्कूल लेक्चरर हो चाहे कॉलेज लेक्चरर हो, अभी क्वेश्चन देखेंगे भी हम। तो चलिए आगे चलते हैं हम लोग। 1948 के अंदर थॉर्नथवेट ने वापस से अपने जलवायु वर्गीकरण के अंदर कुछ संशोधन किए हैं। क्या संशोधन किए हैं, आइए देखते हैं। जलवायु वर्गीकरण वनस्पति के आधार पर नहीं होना चाहिए केवल, उन्होंने क्या कहा, संभाव्य वाष्पोत्सर्जन के आधार पर होना चाहिए।
इसका मतलब रेनफॉल के साथ साथ क्या बात ध्यान रखनी है हमको, वर्षा के साथ साथ क्या ध्यान रखनी है, रेनफॉल के साथ साथ या प्रेसिपिटेशन के साथ साथ हमको रखनी है संभाव्य वाष्पोत्सर्जन, Potential evapotranspiration. इसका मतलब है कि कितना वाष्पीकरण हो रहा है और कितना पौधों से जो है, वेजिटेशन से जो है और एनिमल किंगडम से जो है श्वास के द्वारा या वाष्पीकरण जो हो रहा है पत्तों से, टहनियों से, वो कितना है, उसका मेजरमेंट यदि होता है तो ये सबसे बेस्ट क्लाइमेटिक कंडीशन को डिटरमाइन करने के लिए फैक्टर होगा। तो इस तरीके से इन्होंने एक नया 48 में, 1948 के अंदर ये एक नया इंडिकेटर यूज़ किया जिसको कहते हैं हम Potential evapotranspiration. इसे भी हमें ध्यान रखना है कि 1931 के अंदर इन्होंने जो किया था उससे थोड़ा सा एडवांस इन्होंने किया। इसके लिए फॉर्मूले वगैरह ये दिए हैं और इसके लिए इन्होंने चार जो है इंडिकेटर्स, चार सूचकांक डेवलप किए। पहला सूचकांक है आर्द्रता सूचकांक, Humidity Index. क्या कहते हैं इसे, इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे थोड़ा सा ध्यान दें, इसको क्या कहते हैं, आर्द्रता सूचकांक, ह्यूमिडिटी, Humidity Index. एक तो Humidity Index है, दूसरा तापीय दक्षता सूचकांक, Thermal efficiency Index. तो इसको क्या कहते हैं, Thermal efficiency index, Thermal efficiency index. तो ये ध्यान दें। डी के यादव जी गुड इवनिंग, आपका भी स्वागत है। अभिषेक गोलू गुड इवनिंग, आपका भी स्वागत है। अभिषेक शर्मा आपका भी स्वागत है। तो गुड इवनिंग, और बिल्कुल अलर्ट हो जाइए, एक दो स्लाइड निकली है लेकिन आप लोग बुकलेट वगैरह लेकर के और अपना नोटबुक लेकर के थोड़ा सा नोट्स साथ के साथ लेते चलें तो बहुत बेहतर आपको समझ में आएगा। और बताइएगा कि ये तीनों चीज़ें, एक तो वर्षण प्रभावितता, तापमान दक्षता और संभाव्य वाष्पोत्सर्जन यानी Potential evapotranspiration, ये तीन इंडिकेटर्स हैं। इस इंडिकेटर को उन्होंने 1948 में लिया और फिर इसके आधार पर चार इंडेक्स इन्होंने बनाए। तीसरा इंडेक्स, दो इंडेक्स बात कर चुके हैं अपन, Humidity Index और दूसरा है तापीय दक्षता सूचकांक, Thermal efficiency Index. तीसरा इंडिकेटर है शुष्कता व आर्द्रता सूचकांक, इसका मतलब ड्राई एंड ह्यूमिड इंडेक्स। तो dry and humid ह्यूमिड इंडेक्स। ये फोर्थ इंडेक्स में से, चार इंडेक्स में से थर्ड इंडेक्स किस किसका लिया इन्होंने? ड्राई और ह्यूमिड इंडेक्स। और लास्ट एंड फाइनल इंडेक्स लिया इन्होंने Thermal efficiency Index. तो ये Thermal efficiency Index है जो कि इन्होंने तापीय दक्षता और तापीय दक्षता सूचकांक और तापीय दक्षता, दक्षता ली, केवल इंडेक्स नहीं लिया, यहाँ पर केवल Thermal efficiency लिया, इंडेक्स नहीं लिया। तो कुल मिलाकर ये चार चीजें यानी चार इंडिकेटर्स हैं जो कि पूरा का पूरा डिसाइड करता है कि किस एरिया में कौन सी क्लाइमेटिक रीजन होगा। चलिए देखते हैं इनके आधार पर। सबसे पहले आर्द्रता सूचकांक का तात्पर्य है आर्द्रता का अभाव और आर्द्रता की आधिक्यता से है, अर्थात किस एरिया के अंदर ह्यूमिडिटी ज़्यादा है, किस एरिया के अंदर ह्यूमिडिटी कम है। इसका मतलब किस एरिया में रेनफॉल जो एवोपरेशन हो रहा है, एवोपोट्रांसपिरेशन हो रहा है, अर्थात वाष्पीकरण हो रहा है और वाष्पोत्सर्जन हो रहा है, उससे ज़्यादा है, तो वो क्षेत्र क्या होगा? आर्द्रता वाला होगा। इसका मतलब रेनफॉल ज़्यादा है, वाष्पीकरण कम है। एक तो आर्द्रता आधिक्य वाला यानी ह्यूमिडिटी सरप्लस रीजन, दूसरा ह्यूमिडिटी डेफिसिट रीजन। तो ह्यूमिडिटी जो डेफिसिट रीजन है उसके अंदर क्या होगा? रेनफॉल से ज़्यादा एवोपरेशन होगा, वेपराइजेशन होगा। तो ऐसे दोनों इंडिकेटर्स को काम में लिया इन्होंने। और इसके लिए फॉर्मूला क्या था? I am और I one month, मतलब जनवरी टू ट्वेल्व मंथ तक एवरी मंथ का इन्होंने I am निकाला, एफिशिएंसी इंडेक्स निकाला, hundred S minus sixty D upon P E T. तो क्या है यहाँ पर? एस क्या है? मासिक आर्द्रता अधिक है, यानी ऐसे कौन से महीने हैं जिनमें आर्द्रता अधिक है, रेनफॉल ज़्यादा है एवोपरेशन से, एवोपोट्रांसपिरेशन से, तो एस हम उन मंथ्स का लिख देंगे, कितना ज़्यादा है वो लिख देंगे। डी मासिक आर्द्रता का अभाव, इसका मतलब यह है कि कौन से ऐसे मंथ हैं जहां पर एवोपरेशन ज़्यादा है, रेनफॉल कम है, तो वो आएगा डी में। तो hundred S minus sixty D numerator के अंदर होगा, अंश में होगा। इसके बाद P E T तापीय दक्षता सूचकांक अर्थात Potential evapotranspiration, तो तापीय दक्षता सूचकांक जो है वो हम नीचे लिख देंगे। तो इस तरीके से इस आधार पर इन्होंने कितने बनाए? नाइन ह्यूमिडिटी रीजन्स बनाए। तो कुल मिलाकर इस फॉर्मूले के आधार पर अलग-अलग प्लेसेस का क्या निकाला? रेनफॉल ज़्यादा है या एवोपरेशन ज़्यादा है। तो कुल मिलाकर के जिस मंथ में एवोपरेशन ज़्यादा होगा वो एस में चला जाएगा, डी में चला जाएगा, एस में नहीं सॉरी। और जिसमें रेनफॉल ज़्यादा होगी जिन मंथ्स के अंदर, जब सरप्लस होगा वाटर तो वो एस मंथ होगा। तो इस तरीके से हमने एक फॉर्मूला उन्होंने दिया और इस फॉर्मूले से क्या निकाला, नाइन ह्यूमिडिटी जोन्स बना दिए इन्होंने। तो जो क्लासिफिकेशन होगा वो नाइन जोन्स ह्यूमिडिटी के अकॉर्डिंग होंगे। चलिए आगे देखते हैं। फिर तापीय दक्षता सूचकांक अर्थात Temperature efficiency Index, तापीय दक्षता सूचकांक सेकंड जो इंडिकेटर इन्होंने लिया, ये सूचकांक वास्तव में क्या है, संभाव्य वाष्पोत्सर्जन का सूचक है, अर्थात Potential evapotranspiration का इंडिकेटर है ये। क्या है ये? संभाव्य वाष्पोत्सर्जन का सूचक है। नेहा शेखावत गुड इवनिंग, थोड़ा सा लेट ज्वाइन किया तो इसको वापस से वीडियो को देख लेना आप, तो पूरा समझ में आ जाएगा। आप बिल्कुल बिल्कुल कंटिन्यू लास्ट तक बने रहिएगा। और प्रियांशी जैन गुड इवनिंग, आप भी आ गए, आपका भी स्वागत है। तो देखिए अब ये इंडिकेटर फर्स्ट इंडिकेटर था जिसको आर्द्रता सूचकांक का Humidity Index, और ये सेकंड है जो संभाव्य वाष्पोत्सर्जन से संबंधित सूचकांक है, तापीय दक्षता सूचकांक। ये है Potential evapotranspiration से रिलेटेड। तो इस सूचकांक के अंदर सेंटीमीटर के अंदर होगा ये। अब इसका फॉर्मूला क्या रहा, पीईटी है क्या? तो देखिए पीईटी का फॉर्मूला क्या है, 1.6 टेन टी स्मॉल टी है अपॉन आई की पावर ए, ये रेस्ट टू पावर ए है। तो यहाँ पर देखें क्या है, I is equal to twelve month का T upon five raise to power one point five one four का टोटल है, यानी 12 मंथ्स का टोटल लेंगे हम। कैसे? 12 मंथ का क्या टोटल लेंगे, T upon five raise to power one point five one four, ये रेस टू पावर है, ये ध्यान रखिएगा, यानी इसकी घात है। ए क्या है यहाँ पर, आई का कारक है, इंडिकेटर ऑफ आई है ये ए जो इन्होंने यूज किया। इस तरीके से टी, टी क्या है, टेम्परेचर है उसका, उस मंथ का एवरेज टेम्परेचर है, तो टी डिग्री सेंटीग्रेड में लिया है इन्होंने। तो इस तरीके से यहाँ पे टी की वैल्यू रख देंगे, आई की वैल्यू रख देंगे और कैलकुलेट कर लेंगे तो उस प्लेस का क्या निकल जाएगा, तापीय दक्षता सूचकांक निकल जाएगा, अर्थात Thermal efficiency Index निकल जाएगा। तो इस तरीके से थर्मल, हर प्लेस का Thermal efficiency Index निकाला इन्होंने। अब आपके यहाँ तक आप देखिए कि जो Thermal efficiency Index है उसके अंदर तापीय दक्षता के आधार पर नाइन जोन्स इन्होंने बनाए और तापीय दक्षता के ग्रीष्मकालीन सांद्रण के आधार पर, अर्थात तापीय दक्षता का जो आ, समर जो इंटेंसिटी वाला रीजन है उन रीजन्स के अंदर यानी हॉट डेजर्ट के अंदर एट जो मंडल हैं, एट जोन्स हैं, वो निकाले। तो इसका मतलब नाइन और एट जोन, एक तो टेम्परेचर के आधार पर इन्होंने ये किया कि ग्रीष्मकाल केवल जो समर रीजन है उसके आधार पर एट मंडल और तापीय दक्षता के आधार पर टोटल मिला के नाइन जो है जोन्स इन्होंने डिसाइड किए हैं। तो इतने सारे जोन्स का कॉम्बिनेशन मिलकर के फिर बनता है थॉर्नथवेट का क्लाइमेटिक क्लासिफिकेशन, अर्थात थॉर्नथवेट का जलवायविक वर्गीकरण। तो नेहा सिंह नमस्ते, हाँ वेरी गुड, स्टार्टिंग से ज्वाइन कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, समझ में आ रहा होगा। I was asking question, हाँ बताइए that what is the difference between index and effectiveness. देखिए इंडेक्स में 12 मंथ का क्या है, इंडेक्स के अंदर 12 मंथ का टोटल मिलाकर के किसी प्लेस का बनाया जाता है जो एवरेज प्रेसिपिटेशन और इवोपोट्रांसपिरेशन और वेपराइजेशन से मिलकर के बनता है। ठीक है, इफेक्टिवनेस का मतलब यहाँ पर यह है कि Thermal Effectiveness का मतलब टेम्परेचर का वो अमाउंट जो वेजिटेशन और एनिमल्स को इफेक्ट करता है। इसका मतलब वेजिटेशन जितना पोर्शन एनर्जी का, टेम्परेचर का अपने फोटोसिंथेसिस में काम में लेता है, उसका कैलकुलेशन किया जाता है, तो उसको कहते हैं इफेक्टिवनेस, कि कितना जो आया और वापस चला गया टेम्परेचर, उसका तो कोई इफेक्ट नहीं हुआ, लेकिन आया और फोटोसिंथेसिस में यूज हुआ उसको इफेक्टिवनेस कहते हैं हम लोग। और जब हम इसका टोटल मिला करके 12 मंथ का ले लेते हैं तो उसको कहते हैं इंडेक्स। अब समझ में आ गया होगा नेहा, चलिए आगे चलते हैं। <coughs> फिर थर्ड इंडिकेटर जो है वो है शुष्कता व आर्द्रता सूचकांक। तो देखिए शुष्कता और आर्द्रता सूचकांक यहाँ पर क्या है, ह्यूमिडिटी और जो ड्राइनेस है और जो ह्यूमिडिटी है यानी वेटनेस है, उसका एक इंडिकेटर इन्होंने बनाया। इसका मतलब ये हुआ कि कौन से मंथ के अंदर रेनफॉल ज़्यादा है और कौन से मंथ के अंदर एवोपरेशन ज़्यादा है, एवोपोट्रांसपिरेशन ज़्यादा है। इस दो दोनों से लेकर के इन्होंने एक इंडिकेट इंडेक्स बनाया। वो इंडेक्स किस तरीके से है आप देखिए कि इस सूचकांक का उपयोग आर्द्रता पर्याप्तता यानी वाटर सरप्लस, ह्यूमिडिटी सरप्लस के मौसमी वितरण को निर्धारण करने के लिए किया जाता है। इसका मतलब किस किस सीजन के अंदर या किस किस मंथ के अंदर वाटर सरप्लस की स्थिति है, वाटर सरप्लस की कंडीशन है, और किस किस मंथ के अंदर वाटर डेफिसिट की यानी पानी की कमी की स्थिति है। तो दोनों चीज़ों को कॉम्बिनेशन से ये वाला इंडिकेटर आया है, जिसको हम कहते हैं ड्राइनेस एंड वेटनेस इंडेक्स। अब इसके अंदर देखें, शुष्कता सूचकांक आर्द्र जलवायु के अंदर वार्षिक जल के घाटे यानी कमी को वार्षिक संभाव्य वाष्पोत्सर्जन के प्रतिशत के रूप में व्यक्त करते हैं, के परसेंटेज के रूप में व्यक्त करते हैं। अर्थात यहाँ पर क्या हुआ, ह्यूमिड क्लाइमेट जब होगा तो एनुअल पूरा 12 मंथ का लेकर के कि कितना टोटल रेनफॉल है पूरे मंथ में, 12 मंथ में, उसमें डेफिसिट कितना है, उससे हम लोग किसको निकालते हैं कि 12 मंथ के अंदर डेफिसिट कितना है पानी का, उससे हम ड्राइनेस इंडेक्स को निकालते हैं। ऐसे ही आर्द्रता सूचकांक को कैसे निकालते हैं, वेटनेस इंडेक्स को कैसे निकालते हैं हम लोग, शुष्क जलवायु के अंदर जल आधिक्य को वार्षिक संभाव्य वाष्पोत्सर्जन के प्रतिशत के रूप में देते हैं। अर्थात ड्राई क्लाइमेट जब होगा तब वर्षा यदि हो रही है, अवोपरेशन और ट्रांसपिरेशन, अवोपो ट्रांसपिरेशन से ज़्यादा वर्षा हो रही है, उसको लेकर के हम क्या करते हैं, संभाव्य वाष्पोत्सर्जन के प्रतिशत के रूप में यानी पोटेंशियल अवोपो ट्रांसपिरेशन के परसेंटेज के रूप में निकालते हैं। दोनों के अंदर ही है ये, यहाँ वार्षिक संभाव्य वाष्पोत्सर्जन है अर्थात एनुअल Potential evapotranspiration है, और यहाँ पर भी वार्षिक संभाव्य वाष्पोत्सर्जन, लेकिन यहाँ ड्राई क्लाइमेट के अंदर और यहाँ वेट क्लाइमेट जो सीजन होगा, वेट सीजन होगा वहाँ पर और एक ड्राई सीजन होगा उसके अंदर देखते हैं। तो कुल मिलाकर के हम उल्टा देखते हैं कि ड्राई सीजन के अंदर हम Humidity Index देख रहे हैं और वेट सीजन के अंदर हम लोग क्या देख रहे हैं, ड्राई इंडेक्स देख रहे हैं। तो यहाँ उल्टा उन्होंने लिया, ये ध्यान रखिएगा, तो इसको ध्यान रखना है। और इसके बेसिस के ऊपर 10 जो सब क्लाइमेटिक रीजन्स बनाए, तो कुल मिलाकर के ये वो इंडिकेटर हैं जिनके ऊपर इन्होंने डिफरेंट क्लाइमेटिक रीजन्स बनाए हैं। तो बेसिस को समझना जरूरी है क्योंकि इन बेसिस के नाम को पूछा जाता है कि जो थोर्नथवेट का क्लाइमेटिक क्लासिफिकेशन है वो किस पर बेस्ड है, तो ये विशेष ध्यान देना है हमें कि इन चीज़ों के ऊपर बेस्ड है। और लास्ट में आ जाता है तापीय दक्षता का सांद्रण यानी कंसंट्रेशन ऑफ Thermal Efficiency। तो तापीय दक्षता का जो सांद्रण का जो आर्द्रता का जो सूचकांक है या सांद्रण का जो सूचकांक है यानी कंसंट्रेशन का जो आ, वो है तापीय दक्षता का, तो इसका मतलब क्या है कि जो समर सीजन के 3 मंथ्स हैं, ये ध्यान देना है, 3 मंथ्स समर सीजन के बेसिकली जब सन नॉर्थवर्ड होता है या साउथवर्ड होता है। तो जो पीक समर सीजन के थ्री मंथ्स हैं उनका संभाव्य वाष्पोत्सर्जन अर्थात Potential evapotranspiration का वार्षिक संभाव्य वाष्पोत्सर्जन यानी एनुअल पोटेंशियल जो इवेपोट्रांसपिरेशन है उसके परसेंटेज निकालते हैं। अर्थात थ्री मंथ का ले लेंगे पहले तो कि पोटेंशियल जो इवेपोट्रांसपिरेशन है वो थ्री मंथ के अंदर, समर वाले थ्री मंथ्स के अंदर, और फिर पूरे ईयर का टोटल ले लेंगे, उससे परसेंटेज निकाल देंगे। अर्थात न्यूमरेटर में क्या आएगा, थ्री मंथ का, और ट्वेल्व मंथ का कहाँ आएगा, डिनोमिनेटर में, यानी अंश के अंदर। ऊपर क्या लिखेंगे, तीन महीने का इवेपोट्रांसपिरेशन, नीचे क्या लिखेंगे, ट्वेल्व मंथ का इवेपोट्रांसपिरेशन मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड, यानी उससे सौ से गुणा कर देंगे तो क्या हो जाएगा, क्या प्रतिशत निकल जाएगा, और वो हमारी कहलाएगी Thermal efficiency. इसके आधार पर क्लाइमेट को चार वर्गों के अंदर इन्होंने चार क्लासिफिकेशन इसके आधार पर दिए हैं। तो कुल मिलाकर के इन चार इंडिकेटर्स के ऊपर डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्लासिफिकेशन दिए हैं। तो नेहा फिर से क्वेश्चन पूछ रही है कि I was asking question that what is the difference between index and efficiency. ये तो बात हो चुकी है। आगे कुछ और क्वेश्चन है। यहाँ तक चारों इंडिकेटर्स को बहुत ध्यान से देखना है क्योंकि इसी पर बेस्ड आगे के जो पॉइंट्स हैं वो निकलेंगे और उसके आधार पर फिर A climatic region, B climatic region या A dash climatic region, B dash climatic region decide होंगे। और उसके साथ साथ छोटे छोटे कुछ अल्फ़ाबेट और इन्होंने यूज़ किए, आर एस, है ना, तो इस टाइप के जो क्लासिफिकेशन है वो आगे देखेंगे। चलिए आगे देखते हैं। अब देखिए एक क्वेश्चन देख लेते हैं कि इंडिकेटर्स के ऊपर किस टाइप से क्वेश्चन पूछा गया। आरपीएससी का असिस्टेंट ज्योग्राफ जो प्रोफेसर है उसका क्वेश्चन है 2014 का। असिस्टेंट प्रोफेसर जो कॉलेज लेक्चरर होते हैं उनके लिए आरपीएससी का क्वेश्चन है। थॉर्नथवेट के जलवायु वर्गीकरण 31 के मुख्य आधार क्या हैं? What is the main basis of Koppen's 31 climate climatic classification? तो इसके अंदर तीन दिया है, वर्षण प्रभावितता, इसका मतलब Precipitation efficiency, मासिक वर्षण मंथली प्रेसिपिटेशन, तापीय दक्षता Thermal efficiency.
वर्षण प्रभावितता, वर्षण मतलब Precipitation Effectiveness, और तापीय दक्षता को क्या कहते हैं? Thermal efficiency. औसत मासिक तापमान, एवरेज मंथली टेम्परेचर। तो इसमें आंसर क्या आएगा? नेहा ने, आ, मानस ने पहले सबसे पहले दिया है आ, सी, यानी एक और तीन सही है। नेहा ने भी दिए दिया है फर्स्ट का सी, तमन्ना ने भी सी, और दिव्या शिरवी इन्होंने भी सी आंसर दिया है। वेरी गुड। आप चारों को सबसे पहले आंसर देने पर और मनस को सबसे पहले देने पर बहुत बहुत बधाई, इसके लिए तालियां होनी चाहिए। वेरी गुड मनस और नेहा और तमन्ना और दिव्या। पीयूष ने भी दे दिया है आंसर, पीयूष बस सी आंसर, वेरी गुड। तो इस तरीके से दो चीज़ें थी, Thermal efficiency और Precipitation Effectiveness, और पीयूष ने भी आंसर दे दिया है, वेरी गुड। तो आंसर क्या होगा हमारा? सी होगा। एक और तीन सही हैं, जो दो और चार हैं वो कोपेन के इंडिकेटर हैं, ना कि थॉर्नथवेट के इंडिकेटर। कोपेन ने मासिक वर्षण या मासिक वर्षा लिया, वर्षण की जगह Precipitation की जगह भी रेनफॉल लिया है उन्होंने, और औसत मासिक तापमान यानी एवरेज मंथली टेम्परेचर लिया था अपना बेस। तो कपिल ने भी आंसर दे दिया है, वेरी गुड, तो thank you. चलिए आगे चलते हैं। वर्षण प्रभावितता, तो जो Precipitation Effectiveness है उसको कैसे इन्होंने यूज़ किया है, तो देखिए पहले समस्त वार्षिक वर्षा के उस भाग को इंगित करती है, यानी पूरे एनुअल रेनफॉल के उस पार्ट को इंडिकेट करती है ये, जो कि वनस्पति की उत्पत्ति और विकास को प्रभावित करता है। अर्थात रेनफॉल और जैसे भी ह्यूमिडिटी आ रही है। Manish Saini good evening, late जुड़े मनीष, थोड़ा सा थोड़ा सा ध्यान रखें टाइम का, तो बहुत अच्छे से समझ में आएगा। और अब बाकी एमए के सारे साथियों को भी फटाफट शेयर कर दो आधे मिनट के अंदर। अब मेन वर्गीकरण अब आ रहा है, अभी तक मैंने चारों बेसिस बताए थे, आधार बताए थे मनीष, तो अपने साथियों को फटाफट जोड़ लो, क्योंकि एमए लेवल पर भी थॉर्नथवेट का आपका क्लाइमेटिक जो क्लासिफिकेशन है, जलवायु वर्गीकरण है, वो है। तो अब हम एक एक को लेकर के बात कर रहे हैं कि वर्षण प्रभावितता जो है आ, कैसे निकाली जाती है और क्या होती है। तो ये मैं मैंने बता भी चुका हूँ कि पूरे ईयर का Precipitation का वो पार्ट, अर्थात वर्षण का वो भाग जो किसको इफेक्ट करता है, वेजिटेशन को इफेक्ट करता है। और वेजिटेशन एक दूब का तिनका भी हो सकती है, लॉन का एक तिनका भी हो सकती है, और विशाल का पेड़ भी हो सकता है, सिनकोना का ट्री है, डगलस फर का ट्री है, हाईएस्ट ट्री है डगलस फर, वो भी हो सकता है। तो कुल मिलाकर के रेनफॉल उसको कितना इफेक्ट कर रही है वो वॉल्यूम रेनफॉल का या प्रेसिपिटेशन का क्या कहलाता है? वर्षण प्रभावितता। इसका मतलब रेन Precipitation Effectiveness. तो चलिए इसको कैसे निकाला जाता है? इन्होंने इसके लिए मासिक वर्षण प्रभावितता अनुपात P upon E का परिकलन किया, अर्थात P upon E is equal to total मासिक वर्षण यानी टोटल मंथली precipitation अपॉन कुल मासिक वाष्पीकरण अपॉन टोटल मंथली एवोपरेशन। इससे डिवाइड करके इन्होंने इफेक्टिवनेस को निकाला। तो इसे विशेष ध्यान रखना है, इस फॉर्मूले का भी पूछ लिया जाता है। चलिए चलते हैं आगे। तो वर्षण प्रभावितता कैसे निकालते हैं, इसका मतलब Precipitation Effectiveness कैसे निकालते हैं? Total monthly precipitation upon total monthly evaporation, अर्थात कुल मासिक वाष्पीकरण का भाग दे देते हैं किसमें, कुल मासिक वर्षण के अंदर, तो निकल जाता है इफेक्टिवनेस। चलिए आगे देखते हैं। अब P upon E जो रेशो है उसको कैलकुलेट किया पूरे मंथ्स के लिए, तो 11.5 ये थोर्नथ्वेट ने फॉर्मूला दिया है, इसको विशेष रूप से ध्यान रखना पड़ेगा और एग्जाम में भी लिखना पड़ेगा। तो कि कैसे हमने एक रेशियो निकाला, तो 11.5 R upon T minus ten raise to power ten by nine, तो इस तरीके से इसका फॉर्मूला इन्होंने दिया है। अब यहाँ पे आर क्या है, औसत मासिक वर्षा इंच के अंदर है, ये ध्यान रखिएगा, सेंटीमीटर में नहीं है, मिलीमीटर में नहीं है, ये किस किसमें है, एवरेज मंथली रेनफॉल है आर जो इंच में है। टी औसत मासिक तापमान डिग्री फ़ारेनहाइट के अंदर है, डिग्री सेंटीग्रेड में नहीं है, यहाँ पर विशेष ध्यान देना है। तो इस दोनों का लेकर एवरेज मंथली टेम्परेचर और एवरेज मंथली रेनफॉल लेकर के इंच और डिग्री फ़ारेनहाइट के अंदर ये इन्होंने आर और टी का मिलाकर के एक फॉर्मूला दिया। उस फॉर्मूले के आधार पर इन्होंने P upon E index निकाला, एक एक मंथ के लिए निकाला। पहले जनवरी के लिए I one is का मतलब जनवरी, आई टू का मतलब फरवरी, I three का मतलब मार्च, और ऐसे ही आई ट्वेल्व का मतलब कंटिन्यूस चलेंगे, आई ट्वेल्व का मतलब दिसंबर, पूरा निकाल लेंगे 11.5 R upon T minus ten raise to power ten by nine. इस फॉर्मूले से हम कैलकुलेट करके क्या निकाल लेते हैं, वर्षण प्रभावितता अनुपात या इंडेक्स निकाल लेते हैं फिर हर मंथ का। अब इंडेक्स निकालने के बाद इन्होंने कैटेगरीज बनाई और कैटेगरीज के आधार पर क्लासिफिकेशन दिया है। अब ये वाला फॉर्मूला आपके समझ में आ गया होगा, आगे चलते हैं। अब देखिए थॉर्नवेड ने क्या किया है, P upon E index के बेस पर पाँच ह्यूमिडिटी रीजन्स बनाए हैं। क्या दिए हैं? फाइव ह्यूमिडिटी रीजन्स बनाए हैं। वर्षण प्रभावितता है तो ह्यूमिडिटी रीजन्स बनाए फाइव। तो इन सब के अंदर एक स्पेसिफिक टाइप की, एक विशिष्ट प्रकार की वनस्पति वेजिटेशन मिलती है। तो क्योंकि ह्यूमिडिटी के ऊपर डिपेंड करता है कि वेजिटेशन का टाइप क्या होगा, एवरग्रीन होगी, डेसिडुअस होगी या जेरोफाइटिक होगी, कैसी होगी, इसके ऊपर डिपेंड करेगा। taiga फॉरेस्ट होगा, कोनिफेरस होगी, कैसी होगी, Tundra वेजिटेशन होगी, कैसी होगी, temperate या ट्रॉपिकल ग्रासलैंड होंगे, क्या होंगे, ये डिपेंड करता है वहाँ पर Precipitation Effectiveness Index पर। किस तरीके से निकाला है देखिए, वो निकालने का फॉर्मूला हम बात कर चुके हैं। तो आगे यहाँ तक समझ में आया है मनीष और आ, नेहा, मानस, थोड़ा सा मैसेज करके और मेरे को बताइए जिससे कि हम आगे की तरफ बढ़ें। अब आप देखिए, आवाज़ तो आ रही है सबको, थोड़ा मैसेज करके मेरे को बताइए तो आगे हम बढ़ते हैं। चलिए। चलिए चलते हैं आगे। अब देखिए आर्द्रता प्रदेश, ह्यूमिडिटी रीजन्स किस तरीके से हैं वो देखेंगे हम। वेट रीजन होगा, यानी 12 मंथ तक सरप्लस होगा वाटर का, वेपर ट्रांसपिरेशन और वेपराइजेशन से ज़्यादा होगा, तो उसको ए, कैपिटल ए से इन्होंने दिया है और उसको वेट रीजन कहा है। और यहाँ पर कौन से होंगे? रेन फॉरेस्ट होंगे, इसका मतलब इक्विटोरियल रेन फॉरेस्ट होंगे। हाँ, मनीष ने भी कह दिया है, नेहा ने भी कह दिया है, समझ आ गया सर, यस सर, मनस भी कह रहे हैं, तमन्ना वेरी गुड, और दिव्य दिव्य शिरवी वेरी गुड। तो चलिए यहाँ पर देखिए जो फाइव रीजन्स बनाए हैं इन्होंने, इस फाइव रीजन्स को बहुत ध्यान से देखना है कि जो सबसे ज़्यादा रेनफॉल होगी वो इक्विटोरियल रीजन में होती है, यानी हमारी भूमध्य रेखीय क्षेत्र के अंदर होती है। तो ट्रॉपिकल रीजन जो हमारा है वहाँ रेन फॉरेस्ट मिलते हैं और इसका इंडेक्स जो आएगा वो कितना आएगा, 128 से ज़्यादा होगा। जो हमने ई अपॉन पी अपॉन E index निकाला उस फॉर्मूले से, उसकी 12 मंथ को यदि ऐड कर देंगे वैल्यू को तो हमारे पास 128 से ज़्यादा जो भी वैल्यू आ रही है तो उसका मतलब क्या होगा कि वो वेट रीजन है, यानी कैपिटल ए से डिनोट करेंगे कोपेन के क्लाइमेटिक क्लासिफिकेशन में। इसके बाद आर्द्र प्रदेश ह्यूमिड रीजन आ गया, वेट रीजन से सेकंड नंबर पे आया ह्यूमिड रीजन और उसको बी कहते हैं हम, यानी फॉरेस्ट रीजन। इसका मतलब जो if precipitation effectiveness है उसकी वैल्यू होगी चौंसठ से 127 तक। एक बार याद करने की ज़रूरत है, वो का वही वैल्यू Thermal efficiency में होगा, वो का वही वैल्यू इसमें होगा। तो इस तरीके से 64 से 127 यदि होगा तो वो ह्यूमिड रीजन होगा, ठीक है, वेट रीजन नहीं होगा, ह्यूमिड होगा, और उसको बी से, कैपिटल बी से डिनोट करेंगे। इसके बाद उप आर्द्र सब ह्यूमिड रीजन, जिसको कैपिटल सी से, ध्यान दीजिएगा, कैपिटल सी से डिनोट करते हैं, और वो ग्रास लैंड्स हैं, अर्थात इसके अंदर जो Precipitation Effectiveness के जो वैल्यू होगी 12 मंथ की, वो 12 से लेकर 63 तक होगी। कितनी होगी? 12 से लेकर 63 तक होगी। ऐसे ही अर्ध शुष्क रीजन, सेमी एरिड रीजन जो होगा उसको डी से डिनोट किया है, जिसको हम स्टेपी रीजन भी कहेंगे, यानी temperate ग्रासलैंड रीजन भी कहेंगे, और इसकी वैल्यू जो होगी वो 16 से लेकर 31 तक, यानी 12 मंथ के अंदर 16 से लेकर 31 तक ही इसकी वैल्यू होगी। इस तरीके से हम बात करें तो एरिड रीजन ई को, जो डेजर्टिक रीजन इन्होंने कहा है ई को, जबकि कोपेन में ई रीजन कौन सा था? बिल्कुल पोलर के पास, यहाँ उलट है। तो ये विशेष ध्यान देना है कि ए तो वही है, लेकिन बी जब वहाँ डेजर्ट था और यहाँ पर क्या है, फॉरेस्ट रीजन है। ये ध्यान दीजिएगा, मानसून फॉरेस्ट टाइप का, उस टाइप का, और जो आपका taiga फॉरेस्ट टाइप का है वो बी रीजन के अंदर आएगा, ये ध्यान दीजिएगा। और सी उप आर्द्र रीजन के अंदर है, ग्रासलैंड्स हैं, जैसे temperate ग्रासलैंड, स्टेपीज, प्रेरीज, उस टाइप के सी में आएगा, तो ये ध्यान देना है। ऐसे ही वहाँ पे सी में क्या था, मेडिटेरियन रीजन था, भूमध्य सागरीय क्षेत्र था। यहाँ डी, डी यहाँ पर डेजर्ट के रूप, सेमी एरिड के रूप में स्टेपी टाइप का अर्ध शुष्क प्रकार के टाइप के स्टेपी प्रकार की ग्रास वाला जो रीजन है, थोड़ा टेम्परेचर कम और वर्षा भी कम, वो वाला रीजन है 16 से 31। ऐसे ही शुष्क रीजन जो ई है, जो वहाँ पर पूरा पोलर के आसपास Tundra रीजन में था, वो यहाँ पर डेजर्ट है। तो ये डिफरेंस हमें ध्यान रखना है विशेष रूप से, क्योंकि यहाँ उल्टा हो जाएगा। कोपेन रटते हैं, कोपेन का ध्यान रहता है, लेकिन थोर्नथ्वेट के अंदर थोड़ा सा डिफरेंस है, वो हमें विशेष रूप से ध्यान रखना पड़ेगा। और 16 से कम इसकी वैल्यू होगी डेजर्ट की। चलिए देखते हैं आगे।
अब इसके आधार पर कोपेन ने कुछ छोटे सिंबल्स भी लगाए। आर आर का मतलब क्या है? स्मॉल are का मतलब विशेष ध्यान दीजिएगा, जो कोपेन में एफ़ का मतलब है, यानी पूरे वर्ष वर्षा, सारे महीनों में 12 के 12 महीनों के अंदर वर्षा। एस, स्मॉल एस का मतलब क्या है यहाँ? ग्रीष्म काल में न्यून वर्षा, अर्थात जो समर रीजन है उसके अंदर मिनिमम रेनफॉल होगी और विंटर के अंदर रेनफॉल ज़्यादा होगी, अर्थात मेडिटेरेनियन क्लाइमेट टाइप का रीजन होगा, वहाँ एस होगा। ऐसे ही स्मॉल डब्लू का मतलब है शीतकाल के अंदर न्यून वर्षा। इसका मतलब ये हुआ कि विंटर्स में वर्षा कम, समर्स में वर्षा ज़्यादा होगी, तो इसके अंदर रेनफॉल ज़्यादा, समर्स के अंदर डब्लू का मतलब, और डी का मतलब है सभी मौसमों में न्यून वर्षा, यानी capital small D, capital D तो अलग है, स्मॉल डी का हम ध्यान रखें, स्मॉल डी जिसके साथ भी लगेगा उसका मतलब ये होगा कि ऑल सीजन्स, ऑल 12 मंथ्स के अंदर रेनफॉल कम, एवोपरेशन और एवोपोट्रांसपिरेशन ज़्यादा होगा। तो विशेष ध्यान रखना है आर एस स्मॉल डब्ल्यू और डी का भी। इसके साथ साथ ए के अंदर इन्होंने ए के साथ लगाया, जो कागज़ पर हम लोग बना सकते हैं, A R A S A W और ए डी, सभी के साथ बना सकते हैं हम। ऐसे ही बी के साथ आर एस डब्ल्यू डी लगा दो स्मॉल, ऐसे ही सी के साथ आर एस डब्ल्यू डी लगा दिया, डी के साथ आर एस डब्ल्यू डी लगा दिया, ई के साथ आर एस डब्ल्यू डी लगा दिया। इसका मतलब ट्वेंटी क्लाइमेटिक रीजन्स बन सकते हैं। कितने बन सकते हैं? ट्वेंटी क्लाइमेटिक रीजन्स बन सकते हैं। और प्रत्येक आर्द्र प्रदेश के अंदर चार चार उपवर्ग संभव नहीं है। है क्या? संभव नहीं है। क्या डी संभव है? क्या ए बी हो, जहां वर्ष पर्यंत वर्षा होती है, वर्षा वन वाला क्षेत्र है और किसी भी महीने में वर्षा नहीं, तो ऐसा संभव नहीं है। तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं, तो सभी में चार चार जो सब डिविजन्स है वो संभव नहीं है। पेपर पे तो लिख सकते हैं, ये ध्यान दीजिएगा, पेपर पे तो लिखा जा सकता है इसका कॉम्बिनेशन बना के, लेकिन रियल वर्ल्ड में नहीं मिलते। तो इसलिए हमें ध्यान देना है कि बनाएंगे तो सही, ट्वेंटी लिखेंगे हम, ट्वेंटी के ट्वेंटी, लेकिन इनका जो मैप में देखेंगे कॉम्बिनेशन बनाकर वो नहीं मिलेगा। कितना मिलेगा वो अपन बात करेंगे आगे, जब हम बी, सी और डी इन सबको देख लेंगे। चलिए, सबसे पहला Precipitation Effectiveness, अर्थात वर्षण प्रभावितता के आधार पर कितने उपवर्ग बने, कितने क्लाइमेटिक रीजन बने, कितने जलवायु प्रदेश बने, बीस जलवायु प्रदेश बने। तो इनको ध्यान रखना है। चलिए आगे देखते हैं दोस्तों। अब तापीय दक्षता, Thermal efficiency के आधार पर कितने, किसके आधार पर? Thermal efficiency के आधार पर, तापीय दक्षता के आधार पर कितने क्लाइमेटिक रीजन्स इन्होंने बनाए हैं। तो पहले तो तापीय दक्षता होता क्या है, तो वनस्पति उत्पत्ति एवं विकास में तापकरण की भी महत्वपूर्ण योगदान होता है, और इसके लिए इन्होंने मासिक तापीय दक्षता अनुपात यानी मंथली Temperature efficiency रेशो निकाला। तो इसे विशेष ध्यान देंगे। अब इसके लिए इन्होंने जो सिंबल काम में लिया टी अपॉन ई रेशो काम में लिया, T minus thirty two upon four इसका फॉर्मूला है, तो इसको विशेष ध्यान देना है। T minus thirty two upon four, इससे इन्होंने पी टी अपॉन ई का रेशो निकाला। यहाँ कैपिटल टी क्या है? औसत मासिक तापमान डिग्री फ़ारेनहाइट के अंदर, किसमें? डिग्री फ़ारेनहाइट के अंदर एवरेज मंथली टेम्परेचर है ये। चलिए आगे देखते हैं। टी अपॉन ई जो इंडेक्स बनाया वैसे ही समेशन I one से लेकर आई ट्वेल्व, अर्थात जनवरी से लेकर ट्वेल्व मंथ यानी दिसंबर तक T minus thirty two upon four से इन्होंने इंडेक्स बना लिया। जनवरी का निकालेंगे, फिर प्लस फरवरी का कर देंगे, ऐसे ही करके हम दिसंबर तक कर देंगे तो हमारे पास इंडेक्स आ जाएगा, टी अपॉन E index आ जाएगा, अर्थात तापीय दक्षता इंडेक्स हमारे पास आ जाएगा, Thermal efficiency Index आ जाएगा। उसमें भी वही क्लासिफिकेशन है, 128, फिर सिक्स, सिक्सटी फोर से लेकर 127, इस तरीके से बिल्कुल आगे चलता है। तो चलिए इससे निकाल देंगे, ये तो ईजी है, इसमें कोई पावर वगैरह तो है नहीं, उसमें था। चलिए आगे देखते हैं। अब इसके आधार पर इन्होंने छह तापक्रम प्रदेश, वो ह्यूमिडिटी रीजन बनाए थे, ये क्या बनाए? टेम्परेचर रीजन्स बनाए। Temperature efficiency Index से क्या बनाए? टेम्परेचर रीजन्स बनाए, यानी तापीय प्रदेश बनाए, जलवायु प्रदेश बनाए। चलिए देखते हैं। तो अभिषेक गोलू सर इसको रिपीट कर दें। चलिए इसको रिपीट करते हैं, पीछे चलते हैं वापस थोड़ा सा। तापीय दक्षता, Thermal efficiency किसे कहते हैं? तो देखिए Thermal efficiency का मतलब क्या है? टेम्परेचर की वो मात्रा, वो अमाउंट जो किसको, वेजिटेशन को ग्रो करने में और वेजिटेशन को उसकी वृद्धि करने में, विकास करने में, डेवलप करने में काम आता है, उसे हम क्या कहते हैं? Thermal efficiency कहते हैं। सबसे पहले तो ये ध्यान दें। उसके बाद Thermal efficiency का कैलकुलेशन कैसे किया? तो Thermal efficiency का कैलकुलेशन के लिए इन्होंने टी अपॉन ई रेशो निकाला, और टी अपॉन ई रेशो का जो वैल्यू कैसे निकाली, T minus thirty two upon four, इस फॉर्मूले से। टी का मतलब क्या होता है? एवरेज मंथली टेम्परेचर, यानी औसत मासिक तापमान किसमें, डिग्री फ़ारेनहाइट के अंदर आ जाएगा। अब टी अपॉन E Index बराबर क्या होगा, प्लस करेंगे हम जनवरी से लेकर ट्वेल्व मंथ का, एवरी मंथ का निकालेंगे, फिर प्लस कर देंगे सबको, तो T minus thirty two upon four डालते जाएंगे, एवरेज मंथली टेम्परेचर लिखते जाएंगे, कैलकुलेशन करेंगे, कैलकुलेशन करेंगे, ऐसे बारह महीने का जोड़ देंगे, ट्वेल्व मंथ का जोड़ देंगे, तो ये क्या आ जाएगा हमारे पास, Thermal efficiency Index आ जाएगा। जैसे हमने वर्षण प्रभावितता इंडेक्स निकाला था वैसे ही ये आ जाएगा। अब इसके आधार पर हमने क्या किया, six thermal जो तापक्रम प्रदेश है उसको हमने बनाया। तो सबसे पहले ए डैश, अब ध्यान रखिएगा यहाँ पे भी कैपिटल ये ए यूज किया है, लेकिन साथ में क्या किया इन्होंने, ए डैश लगाया है।
तो उष्ण कटिबंध यानी ट्रॉपिकल रीजन के अंदर मोर देन 128, 128 या उससे अधिक वैल्यू जो आएगी Thermal efficiency Index की, वो इसमें चला जाएगा। ऐसे ही आर्द्र प्रदेश के अंदर भी, वेट रीजन के अंदर भी हमने क्या किया था, वर्षावन थे वहाँ पर, तो ए डैश की जगह वहाँ ए था, यहाँ ए डैश है। यहाँ टेम्परेचर का ऊपर है वो प्रेसिपिटेशन के ऊपर डिपेंड था। चलिए बी डैश मध्य तापीय है, यहाँ मेगा थर्मल है, उष्णकटिबंध है, ट्रॉपिकल रीजन है, तो क्या कहेंगे इसको, मेगा थर्मल क्लाइमेटिक रीजन। दूसरा है मध्य तापीय, मेसो, यहाँ पे आर आ गया है, ये एम ई एस ओ है, मेसोथर्मल क्लाइमेटिक रीजन। तो 64 से 127, वर्षण प्रभाविता में वैल्यू वही थी 64 से 127, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये मेसोथर्मल रीजन हो जाएगा, मध्य तापीय अवस्था हो जाएगी। ऐसे ही सी डैश में देखें, सूक्ष्म तापीय माइक्रोथर्मल, माइक्रोथर्मल के अंदर वही है 32 से 63, सेम वही वर्षण प्रभाविता में था सेमी ह्यूमिड के अंदर। ऐसे ही यहाँ पर माइक्रोथर्मल है जिसको सी डैश से डिनोट किया है इन्होंने, और मेसोथर्मल को बी डैश से और इसको सी डैश से, कैपिटल सी डैश से। ऐसे ही डी डैश से टेगा को, जो 16 से 31 यानी 16 टू 31 Thermal efficiency Index होगा, तो ये क्या होगा, टेगा को डिनोट करेगा डी डैश, डी डैश लगाया। अब ई डैश किसको डिनोट कर रहा है, Tundra रीजन को। वहां पर ई डैश कहाँ था, मरुस्थलीय क्षेत्र, डेजर्ट था ई, और यहाँ पर ई डैश क्या है, Tundra रीजन है। 1 से लेकर 5 तक, यानी बहुत ठंडा एरिया होगा ये, जो कि Tundra रीजन होगा। और लास्ट के अंदर फ्रोजन एरिया होगा, यानी फ्रोस्ट, जहाँ जहाँ परमानेंट आइस कवर होता है, जैसे अंटार्कटिका पर, हायर हिमालयाज, रॉकीज, एंडीज के हायर जो रेंजेस हैं उनके स्लोप्स के ऊपर परमानेंट आइस कैप होता है। और पोलर एरिया के आसपास का Tundra रीजन है, ग्रीनलैंड है, आइसलैंड है, कनाडा का नॉर्दर्न पार्ट, साइबेरिया का नॉर्दर्न पार्ट, रशिया और यूरोप का नॉर्दर्न पार्ट जो है, उस क्षेत्र के अंदर बहुत सारा लैंड ऐसा है जो हमेशा फ्रोजन रहता है, उसके लिए एफ डैश यूज़ किया है और ज़ीरो उसकी वैल्यू इन्होंने की है, क्योंकि वहाँ प्रेसिपिटेशन होता ही नहीं है। हाई प्रेशर बेल्ट है, लो टेम्परेचर है, तो हाई प्रेशर बेल्ट है और प्रेसिपिटेशन वहाँ पे नहीं होता, तो उसकी वजह से यहाँ पे ज़ीरो वैल्यू उसकी लगी है। तो कुल मिलाकर six climatic regions A dash, B dash, C dash, D dash, E dash लिया है इन्होंने, और एफ डैश भी साथ में लिया है। ई वहाँ तक था, एफ यहाँ पर एक्स्ट्रा है, तो इसको ध्यान रखेंगे। ये किसके ऊपर बेस्ड है, Thermal efficiency Index यानी तापीय दक्षता सूचकांक के ऊपर निर्भर है। तो ये चीज़ें आ गई, A B C D E समझ में आया, A dash, B dash, C dash, E dash और एफ डैश समझ में आया। अब इनके कॉम्बिनेशन से कैसे कैसे बनेंगे, तो इनमें भी चार चार वो लगा सकते हैं, तो देखते हैं कैसे। तो इसके अंदर ए बी सी डी के अंदर क्या है, यहाँ पर क्वेश्चन है, यूजीसी नेट 19 का 2019 का क्वेश्चन है लेटेस्ट, हाँ दो तीन दो चार पाँच साल पहले का ही। निम्नलिखित में से कौन सा थॉर्नवेट का जलवायु वर्गीकरण का आधार है? ये आरपीएससी लेक्चरशिप में भी आया और वही का वही क्वेश्चन लगभग लगभग नेट यूजीसी के अंदर भी आया है। वर्षण प्रभावितता और तापीय दक्षता, ये आ गया। प्राकृतिक वनस्पतियों के वैश्विक वितरण यानी world distribution of natural vegetation. तीसरा है भूमि और जल निकायों का वितरण, इसका मतलब लैंड और वाटर बॉडीज का डिस्ट्रीब्यूशन, इसके ऊपर बेस्ड है क्या। और वायु सह-, संहति का प्रवाह यानी मूवमेंट ऑफ एयर मास। तो इसमें आंसर क्या होगा? सबसे पहले मनस, फिर रवि का आंसर, कितनी बार ए लिखा है, और नेहा का भी सेकंड क्वेश्चन का भी ए, तमन्ना भी A, Ravi, Ravi Saini very good A, और Divya Shirvi A answer very good. तो सबको पता चल गया कि यूजीसी नेट का भी आप क्लियर कर जाएंगे, इसका मतलब ये हो गया आप तो बहुत होशियार बन गए, और लेक्चरशिप में भी ऐसा क्वेश्चन आया तो आप बिल्कुल क्लियर कर जाएंगे, और आपके कॉलेज और यूनिवर्सिटी लेवल पे आया तो निश्चित रूप से आप करेक्ट करेंगे ही करेंगे, ये मुझे पूरा विश्वास है। Thank you very much. आप सभी को बहुत बहुत बधाई कि ए आंसर इसके अंदर होगा, तो बिल्कुल सही ए आंसर होगा ही होगा इसके अंदर। चलिए आगे देखते हैं हम। अब एक क्वेश्चन और है, यह है यूजीसी नेट जेआरएफ 2018 में भी ये क्वेश्चन आया। जो Thermal efficiency है उसके ऊपर बेस्ड है ये क्वेश्चन, और कितनी वैल्यू है वो पूछा गया है। तो देखते हैं, एक तरफ इंडेक्स है, मध्य तापीय अवस्था, सूक्ष्म तापीय अवस्था यानी mesothermal, microthermal, taiga and tundra, ये रीजन दिया है। तो इसका B dash, C dash, D dash और ई डैश, यहाँ पर डी डैश, यहाँ पर सी डैश, यहाँ पर बी डैश, इसका इंडिकेटर है। अब इसमें वैल्यू कितनी कितनी थी बता सकते हैं आप, एक को पकड़ लेंगे तो आ जाएगा आपके पास। कैसे? मध्य तापीय सबसे ज़्यादा से चलते हैं तो ये 64 आ गया, सी का चलते हैं तो ये 64 से नीचे सी थ्री आ गया। अब फिर डी का चलते हैं टेगा तो 16 से 31 आ गया, और ई का चलते हैं तो 1 से 15 आ गया। तो कुल मिलाकर के आंसर क्या हो जाएगा, ए का थर्ड। तो ए का थर्ड किस में है, ए का थर्ड सी में है। तो देखें किस किस का है। थर्ड क्वेश्चन का सी, वेरी गुड, सबसे पहले दिया है मनस कुमावत ने, वेरी गुड मनस। नेहा ने सेकंड नंबर पे, तमन्ना थर्ड नंबर पे, और दिव्या शिरवी, रवि, वेरी गुड, सबका आंसर बिल्कुल सही है। तो थोड़ा सा ध्यान दें तो निश्चित रूप से उन चीज़ों को आप पकड़ लेंगे। आंसर क्वेश्चन इसी तरीके से आते हैं, बेसिस के ऊपर आते हैं या इस वैल्यूज़ के ऊपर आते हैं। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा इसके अंदर, ये आ जाएगा सी, ये थोड़ा सा ऊपर खिसक रहा है, ये सी आएगा, तो बी का फोर्थ आएगा और ऐसे ही सी का ए और डी का टू, बिल्कुल सही है। तो सी आंसर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं। यदि वर्षण प्रभाविता और वर्षा के मौसमी वितरण यानी 20 के साथ, उस 20 के साथ में हम ये लगा दें छः और, तो कितने हो जाएंगे? 120 सब डिविजन्स हो जाएंगे। कितने हो जाएंगे? 120। अर्थात वर्षण प्रभाविता, Precipitation Effectiveness, वर्षा के मौसमी वितरण यानी सीजनल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रेनफॉल और Thermal efficiency के बेस पर यदि हम तीनों चीज़ों के बेस पे बना दें कॉम्बिनेशन जो 20 हमने बनाए थे और 6 इसमें ऐड कर दें, सभी 6 के साथ वो 20 लगा दें या उन्हीं 20 के साथ 6 6 लगा दें तो कितना हो जाएगा? 120 हो जाएंगे सब डिविजन्स। लेकिन वर्ल्ड लेवल पर ये 120 मिलते नहीं है। पेपर पे तो बना सकते हैं हम, क्या कर सकते हैं, पेपर पे तो बना सकते हैं, लेकिन 120 ना तो हमको पेपर पे बनाने हैं ना ही वर्ल्ड में मिलते हैं। रियल में मिलते कितने हैं देखते हैं। ये पूरे 32 हैं, ये मिलते हैं वर्ल्ड में। तो कोपेन के जो क्लाइमेटिक क्लासिफिकेशन है 1931 का, 36 में थोड़ा सा संशोधन किया था और फिर 48 में थोड़ा ज़्यादा संशोधन किया। तो जो 31 और 36 का जो मिला जुला है उससे ये 32 क्लाइमेटिक रीजन्स वर्ल्ड में मिलते हैं। तो कौन-कौन से हैं आइए देखते हैं मिला करके। Thermal efficiency और Precipitation Effectiveness दोनों को मिला करके हम बात करें और स्मॉल लेटर्स को भी बात करें तो ए ए डैश आर मिलेगा, यहाँ पर मिलेगा, ए बी डैश आर भी मिलेगा और ए सी डैश आर भी मिलेगा, लेकिन A D D dash R नहीं मिल पाएगा, A E dash R, A F dash R नहीं मिल पाएगा, केवल तीन ही, अर्थात ए कैपिटल के साथ ए डैश, बी डैश और सी डैश लगेगा और आर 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 लगेगा ही लगेगा। तो याद हुआ ना, ये बिल्कुल कॉमन तीन क्लाइमेटिक रीजन्स ए के साथ मिलेंगे। ए के साथ ए डैश लगाइए, ए के साथ बी डैश लगाइए, ए के साथ सी डैश लगाइए और आर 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 लगा दीजिए। तो ए का कंप्लीट हो गया, यानी ट्रॉपिकल रीजन का पूरा क्लाइमेटिक क्षेत्र कंप्लीट हो गया। आगे इसका एब्रीवेशन भी देखेंगे, चलिए, और वर्ल्ड मैप पे भी देखेंगे। चलिए अब बी डैश, बी के साथ ए डैश आर, बी के साथ ए डैश डब्ल्यू, बी के साथ बी डैश आर, बी के साथ बी डैश डब्ल्यू और बी के साथ बी डैश एस और बी के साथ सी डैश आर और बी के साथ सी डैश एस। तो कुल मिलाकर के सात बी के साथ क्लाइमेटिक रीजन्स मिलेंगे। कितने? सेवन। ए के थ्री, इसके सेवन, तो इसके थ्री हो गए, इसके सेवन रीजन्स हो गए। तो A A dash, A A dash, R और डब्ल्यू दोनों मिलेंगे। बी डैश के अंदर A B dash A, sorry B A dash, B A dash W और बी ए डैश आर दो रीजन हो गए ए डैश के साथ। बी बी डैश आर और बी बी डैश डब्ल्यू और बी बी डैश एस, तीन रीजन हो गए बी डैश के साथ। और सी डैश के साथ बी सी डैश आर और बी सी डैश एस दो ही रीजन मिलते हैं। तो कुल मिलाकर के सेवन सब डिविजन्स किसमें हैं? बी के साथ। बी डैश भी लगेगा, सी डैश भी लगेगा और ए डैश भी लगेगा बी के साथ, और R W R W S और आर एस लगेंगे। इस तरीके से हम बात करें सी के साथ तो ये बिल्कुल टेन हो जाते हैं। कैसे? C A dash R, C A dash W, C A dash D और सी तो डी तक मिलेगा ए डैश के साथ सी का कॉम्बिनेशन, और C B dash R, C B dash W, C B dash S और सी बी डैश डी, यहाँ पर चारों मिलेंगे। आर डब्ल्यू एस डी चारों मिलेंगे। स्मॉल लेटर्स का मीनिंग समझ चुके हैं। ऐसे ही C C dash R, C C dash S और सी सी डैश डी तीन मिलेंगे। तो कुल मिलाकर सी ए डैश के साथ तीन, सी बी डैश के साथ हमारे चार और सी सी डैश के साथ तीन, तो तीन और तीन छः और चार दस। उप वर्गीकरण जो उप प्रकार है जलवायु के वो सी के साथ मिलेंगे। तो सी के साथ ही सबसे ज़्यादा है, यानी भूमध्य सागर और उसके आसपास का एरिया दोनों गोलार्धों के अंदर जहाँ जहाँ जलवायु प्रदेश हैं उन क्षेत्रों के अंदर ये मिलेगा। इसके साथ D, D A dash W, D A dash D, D B dash W, D B dash S, D B dash D और D B dash C, D C dash D यहाँ पर आएगा, डी बी डैश डी और C D C dash D. तो यहाँ पे ये ध्यान रखना है कि डी के साथ ए डैश डब्ल्यू, डी के साथ ए डैश डी और डी के साथ देखिए डी के साथ आर नहीं है तो डी के साथ डब्ल्यू डी है, और डी बी डैश के साथ डब्ल्यू एस है और डी बी बी डैश के साथ डी बी है, ये ध्यान रखना है। और सी डैश के साथ में डी, सी डैश के साथ में डी है। तो कुल मिलाकर के यहाँ पर क्या है, यहाँ पर वर्षा कम वाला एरिया है डी के साथ में, तो ये ध्यान देना है। ऐसे ही ई के साथ में क्या है, ई के साथ में E A dash D, E B dash D और E C dash D. D small लग रहा है, A dash B dash C, तो यहाँ तीन ही है और यहाँ पर कितने हैं, छः। ये छः क्लासिफिकेशन है, तो तीन सात दस और दस बीस और छः छब्बीस और तीन उनचालीस, हाँ ट्वेंटी नाइन हो गए, है ना, और thirty D dash E dash और एफ। इसके साथ कोई भी ए बी सी डी नहीं लग रहा है, नहीं आर एस डब्ल्यू डी लग रहा है, E D dash E dash और एफ डैश अकेले हैं। तो कुल मिलाकर के ये थर्टी, थर्टी वन और थर्टी टू, कुल मिलाकर थर्टी टू क्लाइमेटिक रीजन्स पूरे वर्ल्ड के अंदर इस तरीके से मिलते हैं। तो कुल मिलाकर आप ध्यान रखना है इनको, इस टेबल को विशेष रूप से आप ध्यान रखेंगे और कॉम्बिनेशंस इस तरीके से करेंगे तो दो तीन बार रिवीजन करने पे याद भी हो जाएगा। चलिए देखते हैं आगे। अब देखें तो इन रीजन्स के अंदर हम बात करें, एक बार इंडिकेट करके बताइए मुझे कि यहाँ तक आपका जो आया है वो समझ, फिर हम मैप के थ्रू इन रीजन्स को देखेंगे कि कहाँ कहाँ पर कौन कौन से रीजन्स मिलते हैं। ये पूरा बहुत क्लिष्ट है मैप तो, और छोटा सा मैप आपके मोबाइल में या लैपटॉप पे दिख रहा होगा, तो इसके अंदर देखना और उसकी सीमाओं को आइडेंटिफाई करना थोड़ा टिपिकल ज़रूर है। हाँ दिव्या शिरवी, यस सर, पूरा सब कुछ समझ में आ रहा है। चलिए, ये बहुत उत्साहवर्धक है हमारे लिए कि जिससे कि जो क्लाइमेटिक रीजन्स हैं, हालांकि ये बहुत क्लिष्ट, उबाऊ करने वाला, उबाने वाला टॉपिक है, लेकिन यदि सिस्टमेटिक तरीके से समझते हैं तो निश्चित रूप से ये दिमाग में जाता है। हाँ, ये ज़रूर है कि हमें याद करने में थोड़ा सा समय ज़रूर लगता है, लेकिन निश्चित रूप से आप ध्यान दीजिए, इस चीज़ को आप ध्यान देंगे तो निश्चित रूप से समझ में भी आएगा और दिमाग में भी बैठेगा। हाँ, आईक्यू तो हमें थोड़ा लगाना ही पड़ेगा। चलिए थोड़ा सा देख लेते हैं कि इक्विटोरियल जो रीजन है ये पूरा का पूरा है, एक एक करके लेके देखें तो एक एक रीजन को बड़ा करके दिखाऊं मैं। चलिए एक एक रीजन को बड़ा करके दिखाता हूँ। तो अब देखिए सबसे पहले ए रीजन को देखें तो ए रीजन में कितने थे, A A dash R, A B dash R, A C dash R, ये तीन रीजन थे। ए ए डैश आर का मतलब क्या है, उष्णकटिबंधीय तर जलवायु, सभी महीनों में पर्याप्त वर्षा। इसका मतलब tropical wet climate, rainfall in all months. ये पूरा यूं के यूं ही नाम लिखना पड़ेगा। कौन सा, tropical रेन क्लाइमेट है ना, wet climate and rainfall in every month.
तो Geografia की तरफ से हाँ, एक अपील है, please subscribe the YouTube channel and share it maximum friends, relatives and इससे वॉचिंग आवर्स और प्लस हमारा जो उत्साह है वो बढ़ेगा ही बढ़ेगा। तो निश्चित रूप से बहुत सारे बच्चे बहुत सारी चीज़ें जुड़ पाएंगे। चलिए इसमें रीजन देखते हैं। ए ए डैश आर, ये देखिए यहाँ पर वेनेजुएला के जस्ट बोलिविया और वेनेजुएला के पास में और पनामा के आसपास का रीजन। ऐसे ही अफ्रीका का ये वाला रीजन बिल्कुल गिनी की, बे ऑफ गिनी के बिल्कुल पास में यहाँ पर है। और यहाँ पर देखिए मलेशिया के बिल्कुल पास पे ए ए डैश आर. ऐसे ही बांग्लादेश और मेघालय के पास ए ए डैश आर. ऐसे ही हम बात करें तो वियतनाम और उसके आसपास ए ए डैश आर. यहाँ पर देखें तो इंडिया के अंदर भी ए ए डैश आर कुछ रीजन जो है वेस्टर्न घाट के ऊपर मिलता है और यहाँ पर मलेशिया के अंदर मिलता है। यहाँ पर जावा और सुमात्रा के आसपास का क्षेत्र है जहाँ पर ये मिलता है। पापुआ न्यू गिनी का क्षेत्र जो कि ऑस्ट्रेलिया के जस्ट ऊपर इक्वेटर के आसपास है और ऑस्ट्रेलिया का भी नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट। तो ये वो रीजन है जहाँ पर A A dash R climatic region मिलता है। ऐसे ही A B dash R, A B dash R region इसी के पास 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 के रीजन के अंदर मिल रहा है। ए बी डैश आर बहुत कम एरिया के अंदर है। तो कुल मिलाकर के कुछ कालीमंतान आइलैंड के ऊपर और बाकी क्षेत्र के अंदर ये नहीं मिलता है, तो बहुत कम एरिया के अंदर ये मिलता है। फिर ए सी डैश आर सूक्ष्म तापीय तर जलवायु, सभी महीनों में वर्षा, तो ए सी डैश आर जहाँ पर सभी महीनों के अंदर वर्षा रहती है। तो देखते हैं आगे, तर जलवायु यानी taiga रीजन के आसपास का कुछ क्षेत्र और कुछ एरिया जो हायर हिमालयाज का है, ऊपरी एरिया है, एंडीज का ऊपरी एरिया है, जहाँ पर टेम्परेचर भी कम रहता है और वर्षा ज़्यादा होती है, उस एरिया के अंदर ए सी डैश आर सूक्ष्म तापीय तर जलवायु सभी महीनों के अंदर वर्षा वाला एरिया मिलता है। तो चलिए बी पर चलते हैं। इसके बाद यहाँ पर बी में क्या है, सात क्लाइमेटिक जो रीजन्स हैं उनके नाम लिखने पड़ेंगे एग्जाम में भी। बी ए डैश आर का मतलब ट्रॉपिकल यानी उष्णकटिबंधीय, ह्यूमिड या वेट क्लाइमेटिक क्लाइमेट है जहाँ रेनफॉल इन एवरी मंथ होगा। तो ये पूरा यूं कहीं ही लिखना है। ऐसे ही बी ए डैश डब्ल्यू उष्णकटिबंधीय आर्द्र जलवायु, शीतकाल में कम वर्षा, अर्थात tropical wet climate and less rainfall in winters, तो ये हो जाएगा। इसके बाद B B dash R mesothermal climate, मध्य तापीय जलवायु, आर्द्र जलवायु है, इसका मतलब ह्यूमिड रीजन है और सभी मौसमों के अंदर वर्षा, आर है तो सभी मौसमों में वर्षा होगी, यानी rainfall in every month. B B dash W मध्य तापीय मेसोथर्मल क्लाइमेट है जहाँ पर ह्यूमिड क्लाइमेट है और शीतकाल के अंदर कम वर्षा, अर्थात लेस रेनफॉल इन विंटर्स।
चलिए बी बी डैश एस मध्य तापीय जलवायु मेसो थर्मल क्लाइमेट हो जाएगा, जिसमें ह्यूमिड क्लाइमेट है और ग्रीष्मकाल के अंदर कम वर्षा। एस का मतलब क्या होता है? Summer, less rainfall in summer. ऐसे ही बी सी डैश आर सूक्ष्म तापीय आर्द्र जलवायु, यानी माइक्रोथर्मल ह्यूमिड क्लाइमेट रीजन आ गया और आर का मतलब रेनफॉल इन एवरी मंथ। हाँ हमारे साथ सायर सिंह सर भी जुड़ चुके हैं और गुड इवनिंग कर रहे हैं। Welcome sir, आप बहुत देर बाद आप जुड़े तो बहुत अच्छी बात है। आ, नेहाज अपील, नेहा की अपील देखना है क्या है। लुक एट नेहाज अपील, तो नेहा एक बार वापस डाल दो, थोड़ा सा ऊपर चला गया है तुम्हारा और मैं समझाने के अंदर थोड़ा समझा नहीं पाया। और पवन भामू जी भी जुड़ चुके हैं। गुड इवनिंग पवन भामू जी, आपका welcome है। हाँ ज्योग्राफी का इम्पोर्टेंट टॉपिक है। Thank you very much Shayar ji. Neha एक बार कमेंट कर दीजिए जिससे कि मैं आपके क्वेश्चन का जवाब दे पाऊँ। और नेहा की अपील को देखिए भी, please subscribe and share. Thank you very much. Geographia से आपके लिए अपील। और लास्ट का ये दस है बी सी डैश एस सूक्ष्म तापीय आर्द्र जलवायु ग्रीष्मकाल में कम वर्षा। यानी नेहा ने कुछ अपील की है, सर पेन का कलर डार्क कर लो प्लीज़। ठीक है, तो पेन का कलर और ब्लैक कर देता हूँ, डार्क हो जाएगा। ठीक है, तो बी सी डैश एस सूक्ष्म तापीय आर्द्र जलवायु ग्रीष्मकाल के अंदर कम वर्षा, इसका मतलब हो गया माइक्रोथर्मल ह्यूमिड क्लाइमेटिक रीजन है और लेस रेनफॉल इन समर्स है। तो कुल मिलाकर के आप इस तरीके से जो सेवन बी के साथ जो क्लाइमेटिक सब क्लासिफिकेशन दिया है, इसका मतलब क्लाइमेट का जो उपवर्गीकरण किया है इन्होंने, वो सात रीजन दिए हैं इसके अंदर। अब हम देखते हैं इसके रीजन्स, जैसे B B dash R region है अमेरिका के आ, जो अलास्का और वो वाला टेक्सास का जो रीजन है, मैक्सिको की खाड़ी बे ऑफ मैक्सिको के पास में B B dash R, B B dash R, ऐसे B B dash R California के जस्ट थोड़ा सा ऊपर की तरफ कनाडा के अंदर ये मिलेगा। ऐसे ही B A dash W, B A dash R, B A dash R जो मिडिल अमेरिकन रीजन है उनके अंदर मिलेगा। ऐसे ही बी ए डैश आर देखिए क्यूबा और हेती के आसपास मिलेगा। बी ए डैश आर जो है जस्ट जो गुयाना और ये वाला रीजन है वेनेजुएला, उसके जस्ट ऊपर की तरफ वेस्ट इंडीज़ के अंदर मिलेगा। तो मैथ्स बाई पवन भामू सर, बहुत बहुत शानदार कक्षा है, thank you. गणित के विद्यार्थी होकर आसानी से समझ में आ रहा है, बहुत बढ़िया। आपके इन अल्फाज से हम बहुत गदगद हो जाते हैं पवन जी, और आपके लिए बहुत आ, सारी शुभकामनाएं, आपको बहुत सारा धन्यवाद। और निश्चित रूप से ये जो टॉपिक जो थोड़ा टिपिकल है, तो मैप के मैप से प्लस थोड़ा सा सरल करके जो किताबों में दे रखा है उसको थोड़ा सा सरल करके बच्चों को देने की कोशिश हम लोग लगे हुए हैं और आपका उत्साहवर्धन हमें निश्चित रूप से उत्साहित करता है। तो हम देखते हैं बी ए डैश आर और बी ए डैश डब्ल्यू वाला जो रीजन है, ये सारे के सारे रीजन यहाँ पर मध्य अमेरिका का क्षेत्र, क्यूबा, वेस्ट इंडीज और पूरा मैक्सिकन खाड़ी, फ्लोरिडा का रीजन वाला क्षेत्र है। और यहाँ पर कनाडा का वेस्टर्न जो पार्ट है, जो वेस्टर्लीज विंड्स हैं उनसे जो रेनफॉल होता है वहाँ B B dash S climatic region है। तो चलिए आगे देखते हैं इसके अंदर और देखें तो B C dash R Europe का रीजन, ब्रिटेन के साउथ पार्ट के अंदर बी सी डैश आर यहाँ पर है। और ऐसे ही B C dash R Denmark और जो ये आपका नॉर्वे का, फिनलैंड का और इस उसका सदर्न रीजन है उसके अंदर मिलता है। ऐसे ही हम बात करें बी ए डैश डब्ल्यू, तो यहाँ देखिए B A dash W Africa का बिल्कुल गिनी खाड़ी का जो घाना और ये वाला रीजन है वहाँ पर, और गिनी खाड़ी के just A A dash R के जस्ट ऊपर बी ए डैश डब्ल्यू वाला रीजन यहाँ पर मिलता है। तो B A B B dash W वाला रीजन जो है वो यहाँ पर आ, रेड सी के जस्ट पास में सोमालिया के इंटीरियर रीजन के अंदर मिलता है। ऐसे ही इंडिया के अंदर बी ए डैश डब्ल्यू है, B A dash W Sri Lanka और उसके आसपास सदर्न इंडिया में भी है और बी ए डैश डब्ल्यू का क्षेत्र यहाँ पर है। ऐसे ही बी बी डैश डब्ल्यू का रीजन पूरा बांग्लादेश और म्यांमार का नॉर्दर्न पार्ट, ऐसे ही बी बी डैश डब्ल्यू और बी ए डैश डब्ल्यू, तो ये पूरा region B B dash W का है। ऐसे ही B B dash R, B C dash R, B C dash R का रीजन जापान और सखालिन आइलैंड का रीजन जो ये वाला है, और कोरिया का region B B dash R के अंदर आता है। तो कुल मिलाकर के मैप देख करके थोड़ा बड़ा करके इसको आप लोग बहुत अच्छे से कर सकते हैं। तो thank you. ये आ, पवन जी स्टूडेंट्स के लिए हित के अंदर बहुत लगातार अपन प्रयास कर रहे हैं, बिल्कुल एग्ज़ाम सिर पे हैं और ऐसे टॉपिक को एग्ज़ाम से पहले यदि समझ लिया जाए और करने की इच्छा हो तो निश्चित रूप से बच्चा इसके अंदर बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मार्क्स ले सकता है। आपके उत्साहवर्धन के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए आगे देखते हैं। अब साउथ अमेरिका और अफ्रीका का जो साउथ पार्ट है उसके अंदर देखिए ढंग से बढ़ा करके और दिखा रहा हूँ। B A dash W region, B A dash W region यहाँ पर है। ऐसे ही B A dash R region यहाँ पर बिल्कुल कांगो बेसिन के अंदर वाला क्षेत्र है। बी ए डैश आर और बी बी डैश आर का रीजन है जो कि विक्टोरिया लेक के ईस्टर्न पार्ट के अंदर ये आता है। ऐसे ही B B dash W Tanzania और कीनिया का एरिया, उसके अंदर B B dash W region आ जाता है। और ऐसे ही सोमालिया और सदर्न सूडान का B B dash W region इसके अंदर आ जाता है। ऐसे ही साउथ अमेरिका की बात करें तो ये देखिए इधर क्वेटा का जो रीजन है, इक्वेडोर का रीजन, तो इक्वेडोर के जस्ट नॉर्थ वेस्ट के अंदर बी बी डैश आर है। ऐसे ही वेनेजुएला के नॉर्दर्न पार्ट में बी बी डैश है।
B A dash R है। तो यहाँ पर जो रीजन है मारकाइबो लेक के आसपास का रीजन है ये वाला B A dash R Brazil के इंटीरियर रीजन जो कि हाँ एंडीज का ईस्टर्न पार्ट है, वहाँ पर बी ए डैश डब्ल्यू पूरा बोलविया और पराना पराग्वे का रीजन आ जाता है, B A dash R Brazil का, अमेजन बेसिन का जो लोअर पार्ट है वहाँ पर बी ए डैश डब्ल्यू बिल्कुल अमेजन के इधर, और जो ब्राज़ीलियन उभार है, राइज है, वहाँ पर डी ए डैश डब्ल्यू वाला रीजन आ जाता है। कुल मिलाकर के B B dash W, B B dash R और B B dash W region इस एरिया के अंदर आता है और B B dash S region इस एरिया के अंदर आता है। तो कुल मिलाकर ये वाला जो क्षेत्र है जहाँ पर चिली, अर्जेंटीना और यहाँ पे पराना पराग्वे वाला रीजन है, उस रीजन के अंदर ये क्लाइमेटिक रीजन्स हैं। तो कुल मिलाकर इसको ध्यान से देखना है कि कहाँ कहाँ पर कौन सा रीजन है। हालांकि बहुत टिपिकल तो है लेकिन ध्यान तो देना ही पड़ेगा। चलिए आगे देखते हैं। अब ऑस्ट्रेलिया और साउथ ईस्ट एशिया की बात करें तो देखिए साउथ ईस्ट एशिया के अंदर बी बी डैश आर वाला रीजन है, बी ए डैश डब्ल्यू वाला रीजन है, बी बी कालीमंतान या बोर्नियो जो आइलैंड है उसके ऊपर है। ऐसे ही B B dash R Papua New Guinea का इंटीरियर एरिया है, बी ए डैश डब्ल्यू जो है तिमोर आइलैंड के आसपास का एरिया, और ऑस्ट्रेलिया के नॉर्थ ईस्ट में B A dash W region. ऐसे ही ऑस्ट्रेलिया के साउथ ईस्ट रीजन के अंदर बी बी डैश आर है, और ऐसे ही B B dash R region जो है वो तस्मानिया वाला जो क्षेत्र है उस क्षेत्र के अंदर है। यहाँ पर न्यूजीलैंड का बी बी डैश आर और B B dash S climatic region है नॉर्दर्न आइलैंड और सदर्न आइलैंड पर। चलिए आगे देखते हैं दोस्तों। अब आता है सी रीजन का, और सी के अंदर सबसे ज़्यादा है दस सब डिविजन्स हैं, क्लाइमेटिक रीजन्स हैं कोपेन के, जिसमें से तीन हम बात करते हैं C A dash R, C A dash W और सी ए डैश डी की। तो सी ए डैश आर कहाँ पर है, इसको क्या कहते हैं, ये है ट्रॉपिकल उष्णकटिबंधीय उपार्द्र जलवायु सम जो ह्यूमिड है और सभी मौसमों के अंदर वर्षा। आर है तो क्या है, सभी जो क्लाइमेटिक रीजन्स है उसके अंदर रेनफॉल आ रहा है। तो एवरी क्लाइमेटिक रीजन के अंदर जो रेनफॉल है वो होता है आर की वजह से। तो सी ए डैश आर ये हो गया। सी ए डैश डब्ल्यू तो उष्णकटिबंधीय यानी ट्रॉपिकल ए डैश से आता है, उपार्द्र जलवायु सब ह्यूमिड है और शीतकाल के अंदर कम वर्षा, लेस रेनफॉल इन विंटर्स। ऐसे ही सी ए डैश डी उष्णकटिबंधीय उपार्द्र जलवायु है। तो उष्णकटिबंधीय जो उपार्द्र जलवायु है इसका मतलब ट्रॉपिकल सब ह्यूमिड क्लाइमेट है ये, और सभी मौसमों के अंदर कम वर्षा, क्योंकि डी आ गया और डी का मतलब ये होता है, स्मॉल डी का मतलब कि less rainfall in all months of the year.
चलिए आगे देखते हैं इसके अंदर कहाँ कहाँ पर ये है। तो देखिए यहाँ पर सी सी डैश आर बिल्कुल जस्ट फ्लोरिडा के ऊपर, फिर सी बी डैश आर, ये ए डैश आर की बात कर रहे हैं तो सी ए डैश आर यहाँ पर है, सी बी डैश आर है यहाँ पर, बिल्कुल अलास्का के जस्ट, हाँ टेक्सास के जस्ट पास में, मैक्सिको की खाड़ी में। ऐसे ही यहाँ पर सी ए डैश डब्लू आ रहा है यहाँ पर, और सी ए डैश डब्लू तो आ रहा है, ये रीजन है यहाँ पर नहीं है, ई और ये वाला रीजन है सी ए डैश डब्लू, ये रीजन है जहाँ पर भारत के अंदर गंगा का जो मैदानी क्षेत्र है वहाँ सी ए डैश डब्लू होगा। ऐसे ही इसके अंदर बस यहीं पर रीजन है, उसके अलावा सी बी डैश डब्लू है, ए डैश नहीं है। तो ए डैश रीजन बहुत कम जगह पर है सी के साथ। ऐसे ही सी ए डैश डब्लू देखिए पराना पराग्वे के अंदर यहाँ पे C A dash W region होगा, ये वाला रीजन है जहाँ पर C A dash W region है, तो इसको ध्यान देंगे। बाकी जगह पर C A dash W region नहीं होगा। ऑस्ट्रेलिया के अंदर C A dash W region केवल टिप पर, वीपा जो पेनिनसुला है बिल्कुल उसके टिप के ऊपर है, ऊपर की तरफ, बाकी कहीं पर भी नहीं है। ऐसे ही हम बात करें C B dash R, C B dash W, C B dash S और सी बी डैश डी, यानी चारों हैं यहाँ पर, बी डैश के साथ में, सी के साथ में मध्य तापीय, मेसोथर्मल, सब ह्यूमिड और रेनफॉल इन एवरी मंथ। ये पूरा यूँ का यूँ ही लिखना पड़ेगा, ऐसा ही इन्होंने क्लासिफिकेशन दिया है। सी बी डैश डब्ल्यू मध्य तापीय उपार्द्र जलवायु, इसका मतलब हो गया मेसोथर्मल सब ह्यूमिड क्लाइमेट और शीतकाल में कम वर्षा, यानी लेस रेनफॉल इन विंटर्स। इस तरीके से हम बात करेंगे। ऐसे ही सी बी डैश एस मध्य तापीय उपार्द्र जलवायु, तो मेसोथर्मल सब ह्यूमिड क्लाइमेट और ग्रीष्मकाल के अंदर कम वर्षा, इसका मतलब less rainfall in summers, winters में ज़्यादा रेनफॉल होगी इस जगह। सी बी डैश डी मध्य तापीय उपार्द्र जलवायु, मेसोथर्मल सब ह्यूमिड क्लाइमेट आ गया इसमें, और सभी मौसमों में कम वर्षा आ गया, स्मॉल डी है यानी less rainfall in every month ये आ जाएगा। तो इसके अंदर देखिए दोस्तों C B dash S region यहाँ पर है, कैलिफोर्निया के जस्ट ऊपर, वैंकूवर आइलैंड के आसपास का रीजन आ गया। <coughs> मिसिसिपी के और मिसोरी बेसिन का जो रीजन है यहाँ पर C B dash S region D region है पूरा, और सी बी डैश आर और C B dash W region इस क्षेत्र के अंदर मैक्सिको का जो क्षेत्र है वहाँ पर। ऐसे ही सी बी डैश डब्लू यहाँ पर है पेरू और इक्वेडोर के बीच में। ऐसे ही C B dash W Bolivia के अंदर, सी बी डैश आर यहाँ पर बिल्कुल जो पराना पराग्वे रिवर है उसके बिल्कुल डेल्टा एस्चुरी के ऊपर, सी बी डैश जो डी रीजन है वहाँ पर आ जाएगा। ऐसे ही अफ्रीका के अंदर भी C B dash S climatic region जो कि बिल्कुल अफ्रीका के जस्ट ऊपर स्पेन और पुर्तगाल है, वहाँ पर ये क्लाइमेटिक रीजन है। ऐसे ही यहाँ पर देखें तो बिल्कुल कीनिया के अंदर C B dash R, C B dash R और C B dash W, Tanzania और केनिया के आसपास का रीजन है। सी बी डैश डब्ल्यू बिल्कुल ये इस एरिया के अंदर नामीबिया के जस्ट ऊपर और बोत्सवाना, जिम्बाब्वे इस क्षेत्र के अंदर C B dash W, C B dash D region इसके अंतर्गत आता है। तो कुल मिलाकर ये वाले जो रीजन्स हैं वो America, South America, Africa, Africa के अंदर और यूरोप के सदर्न पार्ट में, इसके साथ इंडिया के नॉर्दर्न पार्ट में भी C D B dash W और तिब्बत के पार्ट के अंदर आता है। ऐसे ही तीन C B dash R, C B dash S और सी बी डैश आर और ऐसे ही C B dash S climatic region तीन जगह ऑस्ट्रेलिया में आता है। इसका मतलब ये वाला जो क्लाइमेटिक रीजन है ये लगभग सभी कॉन्टिनेंट्स के अंदर है, केवल यूरोप के अंदर सदर्न पार्ट के अंदर आता है। तो इसको ध्यान रखेंगे। थोड़ा स्पीड से ले रहा हूँ क्योंकि बहुत बड़ा है और आपको लगभग डेढ़ घंटे के करीब हो चुका है मेरे साथ, तो साथ में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलिए इसको थोड़ा सा स्लो करके आप देख लीजिएगा। चलिए आगे चलते हैं। इसके तीन रीजन सी के साथ और बच गए हैं, C C dash R, C C dash S और सी सी डैश डी। तो सी सी डैश आर सूक्ष्म तापीय, माइक्रो थर्मल, सब ह्यूमिड, उपार्द्र जलवायु और सभी मौसमों में वर्षा आ रहे तो सभी मौसमों में वर्षा होगी। ऐसे ही C D C dash S सूक्ष्म तापीय, वही माइक्रोथर्मल, सब ह्यूमिड, ग्रीष्मकाल के अंदर कम वर्षा, क्योंकि एस का मतलब क्या है, लेस रेनफॉल इन समर्स। ऐसे ही सी सी डैश डी सभी मौसमों में कम वर्षा होती है, सूक्ष्म तापीय, माइक्रोथर्मल, उप आर्द्र जलवायु, सब ह्यूमिड क्लाइमेट और सभी मौसमों में कम वर्षा, यानी less rainfall in every month. तो ये आ जाएगा। अब इसको देखते हैं कहाँ कहाँ पर है। अब देखिए C C C dash D, यहाँ पर ऐसा रीजन है जहाँ पर सभी मौसमों के अंदर कम वर्षा है, ठंडा क्लाइमेटिक रीजन है। सी सी डैश आर बिल्कुल जो फाइव ग्रेट लेक्स हैं, मिसी, मिशिगन जो झील है उसके जस्ट वेस्ट के अंदर ये पूरा रीजन आता है सी सी डैश आर का। तो यहाँ पे दो रीजन मिलते हैं। ऐसे यूरोप के अंदर सी सी डैश आर पूरा मिलता है, यहाँ पर ब्रिटेन और उसके आसपास का रीजन, then हाँ पोलैंड और उसके आसपास का रीजन, जर्मनी और Poland C C dash R, फिर मैक्सिको के आसपास का, मास्को के आसपास का रीजन, ऐसे ही C C dash D Siberia के ईस्टर्न में, यूराल के ईस्टर्न में मिलता है। सी सी डैश आर पूरा यहाँ पर पोलैंड और हंगरी के आसपास का रीजन है, इटली के जस्ट ऊपर। ऐसे ही सी सी डैश एस और सी सी डैश डी जो कि गोबी का मरुस्थल और जो हाँ येलो रिवर का जो प्लेन है, मंचूरिया का रीजन है चाइना का, उस रीजन के अंदर, और इसके बाद रशिया के साउथ ईस्टर्न रीजन में। तो ये कुल मिलाकर, और यहाँ देखिए C C dash D region बिल्कुल फाकलैंड आइलैंड और चिली और जो अर्जेंटीना है उसके साउथ के अंदर मिलता है, साउथ अमेरिका के अंदर। बाकी अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया के अंदर ये क्लाइमेट नहीं मिलता है। चलिए आगे देखें। अब आता है डी ए डैश डब्ल्यू और डी ए डैश डी, दो क्लाइमेटिक रीजन है डी के साथ में। तो डी के साथ दो क्लाइमेटिक रीजन के अंदर उष्ण कटिबंधीय ट्रॉपिकल रीजन का वो रीजन है, अर्ध शुष्क सेमी एरिड रीजन और शीतकाल के अंदर कम वर्षा, यानी लेस रेनफॉल इन विंटर्स आ जाएगा। डी ए डैश डी उष्ण कटिबंधीय जलवायु ट्रॉपिकल रीजन का जैसा रीजन होगा, लेकिन अर्ध शुष्क सेमी एरिड और सभी मौसमों में कम वर्षा, यानी ये हॉट डेजर्ट के आसपास का रीजन आ गया है। तो सोनू शर्मा, बिल्कुल सोनू आपका स्वागत है और काफ़ी देर बाद दिखाई दिए। तो चलिए चलते हैं। अब ये रीजन जो है वो देखिए, डी का रीजन जो है बिल्कुल कोल्ड एरियाज़ के अंदर है। डी ए डैश डी तो यहाँ पर है, यूकाटन पर आइलैंड और क्यूबा के आसपास का region, D A dash D जो डब्ल्यू का रीजन है वो यहाँ पर है, और डी ए डैश डी का रीजन है यहाँ पर। डी ए डैश डब्ल्यू बिल्कुल ब्राज़ील के अंदर, D A dash W savanna region के अंदर, ऐसे ही डी ए डैश डब्ल्यू जो अरबियन वो है, D A dash W Thar desert और यहाँ पर भी ऑस्ट्रेलिया के अंदर भी डी ए डैश डब्ल्यू है। तो डी ए डैश डी जो रीजन है वो इस रीजन के अंदर जो कि यूकाटन आइलैंड और क्यूबा का रीजन है इस एरिया में, और यहाँ पर जो ग्रेट लेक्स है उसके आसपास के रीजन में है। ऐसे लास्ट अब देख रहे हैं हम D B dash W, D B dash S और डी बी डैश डी और D B dash D C dash D. तो कुल मिलाकर डी के साथ में ये रीजन्स आएंगे जिसको हम मध्य तापीय, मेसोथर्मल, सेमी एरिड और शीतकाल के अंदर कम वर्षा यानी लेस रेनफॉल इन विंटर्स। ऐसे ही सी बी डैश एस के अंदर मध्य तापीय अर्ध शुष्क जलवायु और ग्रीष्मकाल के अंदर कम वर्षा यानी less rainfall in summers. D B dash D मध्य तापीय अर्ध शुष्क जलवायु का रीजन आएगा और सभी मौसमों के अंदर डी है तो कम वर्षा हो जाएगा। इस तरीके से डी सी डैश डी सूक्ष्म तापीय अर्ध शुष्क जलवायु आ गया, सेमी एरिड क्लाइमेट आ गया और सभी मौसमों के अंदर कम वर्षा हो गया, डी के साथ हो जाएगा। तो चलिए अंत तक जुड़े रहिए, थोड़ा सी देर की बात है, दो मिनट की, और लास्ट में कमेंट्स ज़रूर करिएगा कि ये जो टॉपिक है वो इसी तरीके से हमको देखना है कि कुल मिलाकर एरिया वाइज हम देखेंगे। चलिए मैप में एक बार देख लेते हैं। डी सी डैश डी यहाँ से देखें तो कनाडा का सदर्न पार्ट है, C D dash D south western part है और C D dash D north western part of USA का इसमें आ जाएगा। इसी तरीके से बोलिविया के अंदर डी बी डैश डब्ल्यू और डी बी डैश डी इस एरिया के अंदर आता है। अफ्रीका के अंदर नामीबिया का क्षेत्र है और जाम्बिया, जिम्बाब्वे का और साउथ अफ्रीका का क्षेत्र है, डी बी डैश डी वाला रीजन है।
इसी तरीके से हम देखें D B dash D Sahara desert के अंदर भी है, यहाँ ट्यूनीशिया और उसके आसपास। ऐसे ही यूरोप का कुछ क्षेत्र है वहाँ पर भी। D B dash S, D B dash D, D B dash D, ये रीजन है हमारा अरब का जो डेजर्ट है, इराक और ईरान का आसपास का एरिया। ऐसे ही C D C dash D जो रीजन है वो साइबेरिया का स्टेपी रीजन का वाला क्षेत्र है, वहाँ पर भी है। C D dash C D C dash D और D C dash D, D C dash D. तो कुल मिलाकर के ये वो रीजन है जहाँ पर स्टेपी टाइप की ग्रासेस उगती हैं कुछ कुछ हद तक। ऐसे ही D B dash D Australia के डाउन्स मैदान के अंदर और D B dash S Perth उसके आसपास जो रीजन है, विक्टोरिया डेजर्ट है, उसके आसपास का रीजन इसके अंतर्गत आता है। तो कुल मिलाकर थोड़ा स्पीड से हम लोग चल रहे हैं, काफ़ी देर हो चुकी है, बड़ा टॉपिक है, एक घंटे में संभव नहीं है, लेकिन कोशिश हमारी पूरी है कि लास्ट में E A dash D, E B dash D और ई डी डैश डी ये आपका लास्ट रीजन आ जाएगा, आ जाएगा तीनों। तो इसमें देखिए उष्णकटिबंधीय ए डैश से आ जाएगा, शुष्क जलवायु एरिड रीजन यानी डेजर्ट का रीजन है ई वाला, और सभी मौसमों में कम वर्षा, डी है ना, सभी के साथ डी है ई के साथ, तो सभी को मौसमों में कम वर्षा होगा। ई बी डैश डी मध्य तापीय मेसोथर्मल, सभी मौसमों में कम वर्षा, शुष्क जलवायु है, एरिड क्लाइमेट है। और ई डी डैश डी सूक्ष्म तापीय यानी माइक्रोथर्मल, और सभी मौसमों में ड्राई क्लाइमेट है और सभी मौसमों में कम वर्षा है, यानी less rainfall in every season. तो यहाँ पर कौन कौन सा आ गया, कैलिफोर्निया डेजर्ट का रीजन आ गया, जिसमें E C dash E D dash A नहीं डी है, ये डी है, E B dash D, E B dash D, E B dash D, E B dash D. देखिए यहाँ पर जो डेजर्ट है, Mexican desert, California desert, Mojave, Mojave और सोनोरन डेजर्ट, वो वाला डेजर्ट का एरिया है जहाँ पर ये आता है। ऐसे ही आटाकामा डेजर्ट का रीजन है जहाँ पर ये आ रहा है, और पेंटागोनिया सेमी एरिड डेजर्ट का है। ऐसे ही नामीब डेजर्ट के अंदर ई बी डैश डी वाला रीजन है, वो यहाँ ई ए डैश डी और ई बी डैश डी का रीजन है। सहारा डेजर्ट के अंदर देखिए ई ए डैश डी सब जगह है, और ई ए डैश डी अरब नेफ्त डेजर्ट और रूबल खाली डेजर्ट के अंदर है। ऐसे ही हम बात करें तो यहाँ पर किजिलकुम और काराकुम डेजर्ट है, ई सी डैश डी और ई बी डैश डी का रीजन आ जाता है। ऐसे ही थार डेजर्ट के अंदर भी E A dash E A dash D वाला रीजन आ जाता है। ऐसे ही गोबी मरुस्थल में गोबी डेजर्ट के अंदर ई बी डैश डी और ई सी डैश डी का रीजन इसके अंदर आता है। ऐसे ही यहाँ देखें ऑस्ट्रेलिया के अंदर तो E A dash D, E B dash D का रीजन इसके अंदर आ जाता है। तो कुल मिलाकर डेजर्टिक एरिया में ई क्लाइमेटिक रीजन आता है। इसी के साथ देखिए लास्ट में डी टेगा, टेगा फॉरेस्ट जहाँ पर है डी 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 कनाडा के अंदर पूरा बेल्ट है। ऐसे ही डी रीजन जो है वो स्कैंडिनेविया कंट्रीज, कुछ ब्रिटिश आइलैंड और साइबेरिया का जो रीजन है, जहाँ टेगा फॉरेस्ट का रीजन है, वहाँ पर पूरा का पूरा एक बेल्ट है, तो साउथ में नहीं है। डी क्लाइमेटिक रीजन जो है, dash D dash climatic region पूरा का पूरा टेगा बेल्ट है, जो कि कनाडा का क्षेत्र है, अलास्का का सदर्न पार्ट है और पूरा का पूरा साइबेरिया का पार्ट है। तो टेगा फॉरेस्ट का एरिया आ गया। इसके बाद देखें E dash, E dash tundra region को कहते हैं और यहाँ पर जो नॉर्दर्न कनाडा, ग्रीनलैंड, इसी के साथ साथ northern Siberia, E dash region जो Tundra रीजन है, रशिया का नॉर्दर्न पार्ट, स्कैंडिनेविया का नॉर्दर्न पार्ट जिसमें नॉर्वे और फिनलैंड का नॉर्दर्न पार्ट स्पेसिफिक रूप से आता है। ऐसे ही F climatic region, F climatic region Antarctica और हायर माउंटेन्स पर वो एरिया, Tundra का वो एरिया जो कि 12 मंथ 100% आइस कवर होती है, यानी बर्फ़ से ढका हुआ रहता है, वो सारा एरिया क्या कहलाता है, वो कहलाता है एफ रीजन, यानी कंटिन्यूअस आइस कवर होता है वहाँ पर। तो ये था हमारा क्लाइम क्लाइमेटिक क्लासिफिकेशन ऑफ थॉर्नथवेट। पूरे हो चुके हैं 32। अब कुछ क्वेश्चन एक दो देखेंगे और फिर आपके कमेंट्स और फिर हम आज के लिए विदा लेंगे। तो ग्रेड फर्स्ट यानी स्कूल लेक्चरर 2013 का प्रश्न है। थॉर्नवेट का 1948 में दिया गया जलवायु वर्गीकरण आधारित था, यानी जो इसके जो फैक्टर्स हैं, जो बेसिस हैं, उनके ऊपर डिपेंड कर रहा है कि किसके ऊपर बेस्ड था। 48 का जो क्लाइमेटिक क्लासिफिकेशन में जो करेक्शन उन्होंने किया था, कुछ अमेंडमेंट किए थे, वो किस पे बेस्ड था? तापीय दक्षता अनुपात, संभाव्य वाष्पोत्सर्जन पर, औसत तापमान पर या औसत वर्षा पर। तो इसमें बताएं कौन सा होगा? Potential evapotranspiration. मैंने बताया था Potential evapotranspiration को इन्होंने जोड़ा कब? 48 में। तो आंसर क्या होगा? नेहा ने सबसे पहले दिया है, वेरी गुड नेहा, बहुत बहुत बधाई। मानस ने भी दिया है, मानस आपको भी बहुत बहुत बधाई हो, तो वेरी गुड। तो दिव्या शिरवी, इन्होंने भी बी आंसर, और तमन्ना आपने भी बहुत बढ़िया, बिल्कुल आ, सही ट्रैक पर हैं आप लोग। और इसी ट्रैक पर यदि आप रहेंगे, चीज़ों को समझते हुए पढ़ेंगे, तो चाहे आईएएस का क्वेश्चन हो, चाहे आरएएस का क्वेश्चन हो, और चाहे किसी भी लेक्चरशिप का क्वेश्चन हो, आप बीए के लेवल पे ही कर पाएंगे। और इन टॉपिक्स को हालांकि थोड़ा टिपिकल है, मैंने स्पीड से भी लिया है क्योंकि टाइम ज़्यादा हो चुका है, इसलिए आप थोड़ा ध्यान देंगे। आंसर हमारा बी होगा निश्चित रूप से। एक क्वेश्चन और लेते हैं, एमपी असिस्टेंट प्रोफेसर नाइन 2018 का क्वेश्चन है ये। हाँ, थॉर्नथवेट का वर्ष 1948 में संशोधित जलवायु वर्गीकरण की अवधारणा पर आधारित है। तो इसमें भी वही है, ता, प्रभावी तापमान, वर्षण सूचकांक, संभावी वाष्पन, वाष्पोत्सर्जन और सं, संभावी वर्षण। तो तापमान इफेक्टिवनेस या Precipitation इंडेक्स और Potential इवापोरेशन उस पर और संभावी वर्षण, पोटेंशियल इन्होंने इफ़ेक्ट बना दिया इसको प्रेसिपिटेशन। तो यहाँ पर क्या होगा? सी आंसर आएगा। वेरी गुड। और नेहा ने सबसे पहले आंसर दिया, फिर बाजी मार गई नेहा और मनस सेकंड। वेरी गुड। तो आंसर हमारा वही होगा। तो ये एमपी में भी ये क्वेश्चन आया, तमन्ना ने भी बिल्कुल सही आंसर दिया और दिव्या ने भी दिया। चलिए आगे देखते हैं। अमेरिका जलवायु विशेषज्ञ सी डब्ल्यू थॉर्नवेट, इनका क्या था? चार्ल्स वॉरेन थॉर्नवेट पूरा नाम था। हाँ, ने किस वर्ष में विश्व जलवायु वर्गीकरण की स्कीम का संशोधन किया था? तो लास्ट में जो संशोधन है वो कब किया था इन्होंने? तो आप देखिए 1948 के अंदर। तो ये आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो ये ईयर से रिलेटेड क्वेश्चन भी यूजीसी नेट के अंदर पूछा गया 2018 के अंदर। ये विशेष ध्यान देना है, यूजीसी नेट लेवल पर भी ईयर पूछ रहे हैं तो ईयर भी ध्यान देना है दोनों तीनों। 31 में दिया और 48 में प्रॉपर संशोधन करके फाइनल दे दिया। चलिए, निम्नलिखित थॉर्नवेट के जलवायु प्रकारों में किसका फैलाव गंगा मैदानों पर पाया जाता है? किसका फैलाव गंगा के मैदानों पर पाया जाता है? तो इसके अंदर देखें कौन सा है जो गंगा के मैदान पर पाया जाता है, बताएँ। सी डब्ल्यू बी, मैंने बताया था गंगा के मैदान में कौन सा जलवायु वर्गीकरण पाया जाता है? सी डब्ल्यू बी जलवायु वर्गीकरण गंगा के मैदान में विशेष रूप से पाया जाता है। तो दिव्या का आंसर, तमन्ना का, नेहा का आंसर बिल्कुल सही, डी। और इसमें भी नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर भी आपका आने वाला है। चलिए इसके अंदर आंसर आ जाएगा आपका C B W, C B dash W, ये वाला आंसर आएगा नेहा इसके अंदर। U P S C I S के यू पी पी सी एस 2004 का क्वेश्चन है ये, यूपी के <coughs> एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज का। तो इसी के साथ तमन्ना का और इनका आंसर भी आ रहा है। चलिए लास्ट वाला थोड़ा सा टिपिकल था, मनोज कुमावत ने सही आंसर दिया। चलिए आपको बहुत बहुत बधाई। दिव्या सिरवी ने भी वापस करेक्ट किया, सही है, आंसर सी इसका सही होगा। तो हम निश्चित रूप से जुड़ करके और इस तरीके से कुल मिलाकर हम पढ़ते हुए टिपिकल टॉपिक्स को भी आसान तरीके से कर पाएंगे। लेकिन आपसे सिर्फ एक ही गुजारिश कि अपने सभी फ्रेंड्स को जोड़िए, जिससे कि आपका और हमारा दोनों का समय भी बच सके, क्योंकि समय बहुत बड़ा इम्पोर्टेंट है और सब कुछ चीज़ें मिल सकती हैं, क्या नहीं मिल सकता जीवन में? माता पिता और समय, ये तीनों चीज़ें नहीं मिल सकती हमें जीवन के अंदर। यदि हमने समय खो दिया तो वो दोबारा नहीं मिलेगा। तो इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा अपने साथियों को जोड़िए, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो सके। और सब्सक्राइब कर दीजिए अपने इस चैनल को, कर ही रखा होगा आपने, और शेयर कीजिए, बस मैक्सिमम शेयर कीजिए, इतनी सी गुजारिश है, जिससे कि मैक्सिमम लोगों का फ़ायदा हो। हम जो एफर्ट कर रहे हैं एक घंटा डेढ़ घंटा पूरा सिस्टम लगा करके और आपके लिए बेनिफिट के लिए, क्योंकि बहुत सारी ऐसी प्रॉब्लम्स होती हैं कि कई बार क्लासेस के अंदर ऑफलाइन में कोर्सेज नहीं हो पाते, समय नहीं मिल पाता। तो इसके लिए एक नया एफर्ट हम हमने किया है और इसमें आपके सहयोग की बहुत महत्व आवश्यकता है। उसको आप पूरी उम्मीद है मुझे कि आप निश्चित रूप से इसको करेंगे और मैक्सिमम अपने साथियों को जोड़ेंगे। तो आगे के टॉपिक्स भी हम करेंगे, ज्योग्राफी ऑफ राजस्थान भी हम स्टार्ट करेंगे कल परसों से। आपका ये पेपर जो कॉलेज लेवल पे बच्चे हैं उनका पेपर 19 और 25 को है, पढ़िए। कुछ क्लाइमेटोलॉजी का टॉपिक्स और मैं आपको कराऊंगा। तो आप सभी को धन्यवाद। इसमें सभी ने कमेंट्स कर दिए हैं, मनस ने भी कर दिया है, thank you, thank you very much. Neha आपके लिए भी बहुत बहुत धन्यवाद, दिव्या शर्वी आपके लिए भी, तमन्ना आपके लिए भी, प्रद्युमन आपके लिए भी, अभिषेक आपके लिए भी, और सभी साथी जो thank you कह रहे हैं उन सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो कल फिर मिलेंगे हम एक नए टॉपिक के साथ, जो शेड्यूल आपको डाल देंगे हम लोग। और कितने बजे होगा मेरा टॉपिक, लगभग इसी तरीके से सात से आठ के बीच में। आप खाना खाते जाइए और सुनते जाइए मज़े से। तो दोनों एनर्जी, ज्ञान की एनर्जी भी और भोजन की एनर्जी भी आपको मिलती रहेगी। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।